हरे कृष्णा, आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है हमारे आज के इस कार्यक्रम में, जिसका नाम है गीतावलोकन। आज के इस कार्यक्रम में हम अध्याय तेरह पर एक कार्यशाला का आयोजन करेंगे, जिसके अंतर्गत एक प्रश्नोत्तरी अर्थात एक Quiz, जिसको हमने लगभग दो या तीन हफ़्ते पहले प्रश्न बनाकर सभी भक्तों के साथ उनके व्हाट्सएप ग्रुप पर भेज दिया था। और आप लोगों में से लगभग कुल 20 लोगों ने इन सभी प्रश्नों के उत्तर दिए हैं। अच्छा अच्छी संख्या है, लोग बाग काफ़ी रुचि ले रहे हैं इसमें। तो इस सत्र में हम उन्हीं प्रश्नों का, हम उत्तरों को उन पर चर्चा करेंगे। कहीं आप लोगों की कोई शंका होगी उसका निवारण करेंगे। उद्देश्य है कि भगवत गीता पर आप सब लोगों की जो समझ है वो और गहरी हो और अच्छी हो। इसी उद्देश्य से हम आज ये कार्यक्रम करेंगे। मैं आग्रह करूँगा कि अन्य सभी भक्त जो हैं वो अपना अपना माइक्रोफोन म्यूट कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद। तो आज की हमारी ये छियासीवीं कक्षा है। हम धीरे धीरे अपने लक्ष्य की ओर बढ़ रहे हैं और मेरा ख्याल मैं समझता हूँ पंद्रह सोलह कक्षाओं में हम अपना पूरा भगवत गीता का ये अध्ययन समाप्त कर लेंगे। चलिए मंगलाचरण से प्रार्थनाओं से आरंभ करते हैं। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च। श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवम्। साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते, गोपेश गोपिकान्त राधाकान्त नमोऽस्तु ते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे।
तो अध्याय तेरह पर प्रश्नोत्तरी प्रश्नोत्तरी का हम दूसरा प्रश्न सबसे पहले लेंगे, क्योंकि पहला प्रश्न जो था वो आपका नाम था, वो आपने लिखा है। तो क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ के विषय पर यह पहला प्रश्न है। क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ किसे कहते हैं? हृदय को क्षेत्र कहते हैं और जिसका हृदय होता है उसे क्षेत्रज्ञ कहते हैं। आत्मा क्षेत्र कहलाता है और परमात्मा क्षेत्रज्ञ। यह शरीर क्षेत्र कहलाता है और इस शरीर को जानने वाला क्षेत्रज्ञ परमात्मा क्षेत्र कहलाता है और आत्मा क्षेत्रज्ञ। तो कौन उत्तर देंगे? राधा माता जी ने अपना हाथ खड़ा किया है। माता जी बताइए आपका क्या उत्तर है इसका?
आंसर सी है।
हाँ, आंसर सी, यह क्षेत्र, यह शरीर क्षेत्र कहलाता है और इस शरीर को जानने वाला क्षेत्रज्ञ। तो शरीर को जानने वाला कौन होता है माता जी? क्या क्या कहते हैं उसको?
ये आत्मा होता है वो शरीर को उसमें शरीर में क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है उसका पता होता है।
बहुत बढ़िया, चलिए सुंदर। तो बाकी सब भक्तों का भी यही उत्तर है, किसी को कोई इसमें शंका या दुविधा है तो पूछ सकते हैं, हाथ खड़ा कर सकते हैं। बाकी सबका भी यही उत्तर है।
हाँ जी।
चलिए, बहुत सुंदर। सही उत्तर, यह शरीर क्षेत्र कहलाता है और शरीर को जानने वाला क्षेत्रज्ञ। अगला लेते हैं। दूसरा क्षेत्रज्ञ कौन है? पहला क्षेत्रज्ञ तो अभी राधा जी ने बताया आत्मा है, अभी ये प्रश्न है दूसरा कौन है? हा? दूसरा क्षेत्रज्ञ कौन है और दोनों क्षेत्रज्ञों में क्या अंतर है? तो ये जो था वो एक लघु उत्तर प्रश्न प्रश्न है जिसमें आपको लिख के बताना था, इसमें चॉइसेस नहीं है, विकल्प नहीं दिए गए हैं। तो कौन बताना चाहेंगे कि दूसरा क्षेत्रज्ञ कौन है और दोनों क्षेत्रज्ञों में अंतर क्या है? पहला तो हमें पता लग गया आत्मा है, दूसरा कौन है वो कौन बताएँगे?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ माता जी बताइए।
प्रभु जी भगवान कृष्ण है पहले क्षेत्रज्ञ, प्रत्येक शरीर के कम क्षेत्र कर्म क्षेत्र के ज्ञाता, इस शरीर को जानने वाला प्रथम ज्ञाता, अपने विशिष्ट शरीर, हाँ दूसरे जिसे सारे शरीरों का ज्ञान है, परम ज्ञाता, एक राजा की तरह, जिसे केवल अपने महल की जानकारी नहीं है, उसे समस्त भूमि की जानकारी है।
हम्म। प्रत्येक हम्म। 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 बहुत सुंदर, आपने तो एकदम लेख लिख दिया, बहुत बढ़िया, बड़े विस्तार से आपने बताया है, बड़ा अच्छा समझाया आपने, बहुत सुंदर। तो बड़ा अच्छा उत्तर दिया।
Thank you Prabhu ji.
हाँ जी, देखिए उत्तर है दूसरा क्षेत्रज्ञ स्वयं भगवान है। पहले तो हमें राधा जी ने भी बताया था आत्मा है, दूसरे स्वयं भगवान है, मतलब भगवान श्री कृष्ण।
और दोनों में अंतर क्या है? भगवान सभी शरीरों के बारे में जानते हैं और आत्मा केवल अपने शरीर के बारे में जानता है, उसे अन्य शरीरों के बारे में ज्ञान नहीं होता। तो आत्मा को अपने शरीर का पता होता है कि जिस शरीर में वो बद्ध है उसका ही मालूम रहता है, और भगवान को तो सभी शरीरों के बारे में मालूम रहता है। और मंजू माता जी ने बड़ी अच्छी उपमा दी, जैसे एक राजा होता है उसे अपने राज्य में केवल अपना ही महल नहीं, समस्त अन्य लोगों की भूमि के बारे में मालूम रहता है। लेकिन जो एक किसान होता है या प्रजा होती है उसे सिर्फ अपने घर के बारे में मालूम रहता है, अपनी भूमि के बारे में मालूम रहता है। तो बहुत अच्छे से आपने समझाया, सुंदर। चौथा प्रश्न, कौन सा कथन सही? हम्म? आत्मा और परमात्मा के विषय में कौन सा कथन सही है? दोनों में कोई अंतर नहीं, दोनों एक हैं। दोनों में समानता भी है और दोनों अलग भी हैं। दोनों बिल्कुल अलग हैं। इस संबंध में कुछ ठीक से कहा नहीं जा सकता है। तो इसका प्रश्न का उत्तर बताइए। बड़ा एक मूलभूत प्रश्न है, बड़ा फंडामेंटल प्रश्न है, इसका उत्तर बताइए। प्रभुपाद जी ने ये तेरहवें अध्याय के तीसरे श्लोक के तात्पर्य में इसके ऊपर अपने वहां पर व्यक्त किया है अपनी बात, अपना जानकारी। तो कौन इसका उत्तर देना चाहेंगे? <clears throat> हाँ राधा माता जी बताइए, आप देना चाहेंगे उत्तर? आपका माइक अनम्यूट कीजिए।
हाँ हाँ, ये दोनों में समानता भी है और दोनों अलग भी है, क्योंकि जो आत्मा है वो हम अंश है परमात्मा से निकले हुए, तो हम में सब है, लेकिन आनंद का तिरोभाव हो चुका है।
हाँ जी। हाँ। हाँ।
भगवान सच्चित आनंद संपूर्ण है। तो quantitatively we are different but qualitative we are one.
हाँ जी। हाँ। बहुत सुंदर, आप तो एकदम पंडित के समान बात कर रही हैं। आप तो अपनी क्लास शुरू कीजिए अब जल्दी से। <laughs> बहुत सुंदर उत्तर दिया आपने। दोनों में समानता भी है और दोनों अलग भी हैं, और उन्होंने उसको बहुत अच्छे से समझाया भी राधा जी ने। उन्होंने बताया कि आत्मा जो है वो परमात्मा का अंश होती है, तो अगर परमात्मा का अंश है तो बिल्कुल परमात्मा जैसा होना चाहिए आत्मा को, तो वैसा ही उन्होंने बताया कि समानता है, लेकिन क्वांटिटेटिवली, क्वांटिटेटिवली मतलब एक तरीके से या क्वालिटेटिवली समानता है, लेकिन क्वांटिटेटिवली समानता नहीं है। भगवान जो है वो बहुत बड़े हैं, हैं बहुत विशाल हैं, हैं सर्वशक्तिमान है, लेकिन आत्मा जो है वो लघु है, मतलब वो छोटी है, क्योंकि वो भगवान का ही छोटा सा एक भाग है, उस तरह से है। इस संबंध में कुछ उपमाएं भी दी जाती हैं, जैसे एक उपमा है, एक तो सोने की खान हो गई और उसके अंदर जो छोटा मोटा कोई सोने का कण है वो आत्मा के समान हो गया, और सोने की जो खान हुई वो परमात्मा के समान हो गई, भगवान के समान हो गई।
दूसरा जो उदाहरण दिया जाता है वो दिया जाता है समुद्र का और समुद्र के जल की एक बूंद का। तो समुद्र जो है वो बहुत विशाल होता है, वो परमात्मा के समान हो गया, और समुद्र के जल की एक बूंद जो है वो बहुत छोटी होती है, वो आत्मा के समान हो गई। तो इस तरह से आ, माता जी ने बड़ा अच्छा उत्तर दिया। दोनों में समानता भी है और दोनों अलग भी हैं। ज्ञान क्या है? शरीर का ज्ञान, शरीर और आत्मा का ज्ञान, शरीर आत्मा और परमात्मा का ज्ञान, और आत्मा तथा परमात्मा का ज्ञान। तो देखिए यहाँ पर चार विकल्प हैं। तो ज्ञान किसे कहा जाता है? देखिए ज्ञान जो है वो एक बड़ा सामान्य सा शब्द है और हम हर बार सुनते हैं अपने जीवन में, और बहुत सारी चीजों का ज्ञान है। मौसम का भी ज्ञान होता है, और एक तरीके से इलेक्ट्रॉनिक कोई वस्तु है उसका भी ज्ञान होता है, है घर कैसे बनाना है, आर्किटेक्चर कैसे करना है, उसका भी ज्ञान होता है। लेकिन वास्तव में जिस तरह के ज्ञान की बात भगवान भगवत गीता में कर रहे हैं, उनके उस ज्ञान के प्रमुख जो विषय हैं वो क्या है? तो क्या ये शरीर का ज्ञान ज्ञान कहा जाता है? शरीर और आत्मा को के ज्ञान को ज्ञान कहा जाता है? शरीर आत्मा या परमात्मा के ज्ञान को ज्ञान कहा जाता है, या आत्मा और परमात्मा के ज्ञान को ज्ञान कहा जाता है? तो ज्ञान की परिभाषा क्या है, कौन बताएँगे? कृपा करके हाथ खड़ा करें। इलेक्ट्रॉनिक हाथ आपका। क्या बात, कठिन हो गया प्रश्न? नहीं नहीं, दो दो हाथ खड़े हुए हैं। मंजू माता जी बताइए।
हाँ प्रभु जी आ, ये ज्ञान क्या है? ज्ञान है शरीर आत्मा और परमात्मा का की सम्यक जानकारी।
हम्म, ये है सम्यक ज्ञान।
सी।
हाँ जी बिल्कुल, बहुत सुंदर।
जी सी।
सी, तो संपूर्ण ज्ञान क्या है? जब हम अपने शरीर के बारे में ठीक से जाने, शरीर कैसे बना है, आत्मा के बारे में जाने कि आत्मा क्या है, कहाँ से आया है, परमात्मा कौन है, आत्मा और परमात्मा का संबंध क्या है, तो इन सब बातों की जानकारी यदि हमें होती है तो ये संपूर्ण ज्ञान है। और ये ज्ञान इतना विशेष इसलिए है क्योंकि इस ज्ञान के माध्यम से हम अपने आप को इस भौतिक जगत से मुक्त करके आध्यात्मिक जगत में प्रवेश कर सकते हैं। इसलिए ज्ञान सबसे महत्वपूर्ण है। यदि हमें इलेक्ट्रॉनिक का ज्ञान होगा, यदि हमें मैकेनिकल का कोई ज्ञान होगा या मेडिसिन का कोई ज्ञान होगा, तो ये ज्ञान भी आवश्यक है, इस जीवन में हमारे लिए उपयोगी हैं। लेकिन इन ज्ञान से हम भौतिक जगत को पार करके आध्यात्मिक जगत नहीं जा सकते। किंतु शरीर, आत्मा और परमात्मा का ज्ञान समझ के हम इस भौतिक जगत से आध्यात्मिक जगत में प्रवेश कर सकते हैं। तो इसलिए ये ज्ञान बड़ा महत्वपूर्ण है और इसी ज्ञान की चर्चा वास्तव में भगवान श्री कृष्ण भगवत गीता में करते हैं। बहुत सुंदर। शरीर, आत्मा और परमात्मा का ज्ञान सही उत्तर है। छठा प्रश्न, ब्रह्म सूत्र का उल्लेख क्यों? तो एक श्लोक है इसके अंदर, पांचवा श्लोक तेरहवें अध्याय में, उसमें भगवान ने ब्रह्म सूत्र का उल्लेख किया है। तो यहाँ हमें समझना है कि भगवान श्री कृष्ण ब्रह्म सूत्र का उल्लेख क्यों करते हैं। ऑप्शन दिए गए हैं, अर्जुन ने ब्रह्म सूत्रों का अध्ययन किया हुआ था, श्री कृष्ण को ब्रह्म सूत्र बड़े प्रिय लगते थे, ब्रह्म सूत्र को प्रमाण के रूप में स्वीकार किया जाता है और ब्रह्म सूत्र अत्यंत लोकप्रिय हैं। सही उत्तर कौन देना चाहेंगे बताइए, कौन अटेम्प्ट करना चाहेंगे? अन्य भक्त भी प्रयास करें, बड़े विद्वान लोग हैं, मैंने देखा आप लोगों के प्रश्न बड़े आपने अच्छे उत्तर दिए हैं, अन्य लोग भी प्रयास करें। मनीष प्रभु बताइए।
इसका उत्तर सी है प्रभु, ब्रह्म सूत्र को प्रमाण के रूप में स्वीकार किया जाता है।
बहुत सुंदर। तो ब्रह्म सूत्र को प्रमाण के रूप में स्वीकार किया जाता है, तो भगवान श्री कृष्ण ब्रह्म सूत्र का उल्लेख किस लिए दे रहे हैं, मतलब थोड़ा समझा सकते हैं कक्षा को प्रभु जी विस्तार से?
नहीं प्रभु, थोड़ा सा कठिन हो जाएगा।
अच्छा देखिए, जो भी आध्यात्मिक जीवन में जैसे हम, जैसे वकील लोग जो है अदालत में जब बहस करते हैं तो अपनी बात को रखने के लिए वो कोई ना कोई प्रमाण देते हैं कि जी मैं ये बात बोल रहा हूँ तो वो ये प्रमाण है। ये आज से दस साल पहले कोई मुकदमा लड़ा गया था, उसमें भी यही स्थिति थी, उसमें एक जज थे, उसमें उन्होंने इसी मुकदमे में ये निर्णय दिया था, तो मेरा जो मुवक्किल है वो भी आज इसी स्थिति में है, तो मैं आपसे आग्रह करूँगा कि आप भी वैसा ही निर्णय दें। मतलब प्रमाण देने से अपनी बात में हम लोग एक एक प्रकार से उसको, उसमें वजन बढ़ाते हैं, उसकी सार्थकता को, उसकी सच्चाई को, सत्यता को उसको बढ़ाते हैं। अब देखिए यहाँ भगवान श्री कृष्ण जो है वो अपने आप में ही सबसे बड़ा प्रमाण है, तो स्वयं भगवान है, उन्होंने पूरी सृष्टि की रचना करी है, तो उनसे बड़ा प्रमाण तो और कोई नहीं हो सकता। लेकिन भगवान भी जब वार्तालाप कर रहे हैं, संवाद कर रहे हैं अर्जुन के साथ, तो अभी उन्होंने क्या किया है, तीसरे चौथे श्लोक में क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ के बारे में अर्जुन को बताया है। तो पाँचवें श्लोक में वो कह रहे हैं कि देखो भाई, मैं तो बता ही रहा हूं तुम्हें, लेकिन ब्रह्म सूत्र में भी इस बात की पुष्टि होती है कि क्षेत्र क्या है, क्षेत्रज्ञ क्या है। तो इसलिए ब्रह्म सूत्र के माध्यम से प्रमाण के, प्रमाण देकर अर्जुन को अब अपनी बात बता रहे हैं। तो ब्रह्म सूत्र क्या है ये? देखिए ब्रह्म सूत्र ये एक पुस्तक है जिसे हम वेदांत के नाम से जानते हैं। ब्रह्म सूत्र एक पुस्तक है जिसे हम वेदांत के नाम से जानते हैं। वेदांत मतलब क्या? वेदांत मतलब वेदों का अंत। <clears throat> तो वेद जो हैं उनमें बहुत सारी पुस्तकें आती हैं, उपनिषद आते हैं, पुराण आते हैं, अन्य बहुत सारे ग्रंथ जो हैं वो वेदों में आते हैं और बहुत सारी पुस्तकें हैं। तो वेद अंत का मतलब क्या है कि भाई इतनी सारी पुस्तकों में जो बात लिखी गई है, जो मुख्य बात लिखी गई है, जो सबसे आवश्यक और प्रमुख बात लिखी गई है, वेदांत में उन बातों को बड़ा सूत्र के रूप में छोटा छोटा वहाँ पर स्वयं वेद व्यास जी ने वहाँ पर उनको लिखा है, उनको दर्ज किया है वहाँ पर। तो इसलिए ब्रह्म सूत्र जो है वो या वेदांत सूत्र, ब्रह्म सूत्र को वेदांत सूत्र भी कहते हैं। ब्रह्म सूत्र को एक बड़ा अच्छा प्रमाण जो है वो माना जाता है वैदिक ग्रंथावली में। तो इसलिए यहाँ भगवान श्री कृष्ण ने ब्रह्म सूत्र का यहाँ पर उल्लेख किया है, क्योंकि ब्रह्म सूत्र को प्रमाण के रूप में स्वीकार किया जाता है। जैसे अंग्रेज़ी भाषा में मान लीजिए कोई स्पेलिंग मिस्टेक हो जाए तो आप अगर चेक करना हो तो कैसे चेक करेंगे? आजकल तो खैर गूगल पे चेक कर लेते हैं, लेकिन पहले के जमाने में कैसे चेक किया जाता था? आज भी चेक करते हैं वैसे डिक्शनरी में।
डिक्शनरी डिक्शनरी लेके डिक्शनरी से।
तो डिक्शनरी को प्रमाण के रूप में स्वीकार किया जाता है है ना?
हम्म।
ऐसे ही ऐसे ही आध्यात्मिक विषयों को लेकर अगर कोई बात में कोई अगर पूछना हो या कोई बात कंफर्म करनी हो तो ब्रह्म सूत्र में अगर कोई बात अगर मेंशन करी हुई है, उसको प्रमाण के रूप में स्वीकार किया जाता है।
Correct correct correct.
तो ये इसलिए भगवान Shri Krishna यहाँ पर ब्रह्म सूत्र का यहाँ पर उल्लेख करते हैं।
Okay okay.
तो सही उत्तर है ब्रह्म सूत्र को प्रमाण के रूप में स्वीकार किया जाता है। तो आध्यात्मिक जीवन में हम अपने मन से अपनी मन गढ़ंत बातों को नहीं लिखते हैं। आध्यात्मिक जीवन भी बहुत एक विज्ञान की तरह है, जिसमें जिसके अपने एक एक तरीके से शिक्षक हैं, आचार्य हैं, जो इस बात को समझते हैं, उनकी गहराई को समझते हैं। इसी तरीके से उनमें जो बातें हैं उनको सही या गलत साबित करने के लिए उनका तरीका है, उनका एक बाकायदा एक उनका एक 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 पद्धति जो है वो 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 आ, मानी जाती है। तो ब्रह्म सूत्र जब प्रमाण के रूप में स्वीकार किए जाते हैं तो इसका मतलब ये है कि एक ये बड़ा इंपॉर्टेंट रेफरेंस है, क्योंकि भगवान स्वयं उसका उल्लेख यहाँ पर कर रहे हैं, कोई साधारण रेफरेंस नहीं है। ठीक, अगला चलते हैं सातवां प्रश्न, चौबीस तत्व और छह विकार। क्षेत्र किन चौबीस तत्वों से बना है, इसके कौन कौन से छह विकार हैं, उनकी सूची बनाएँ। तो ये लघु उत्तर प्रश्न था, इसको आपको अपनी अपने भाषा में अपने तरीके से उसको लिखकर उत्तर देना था, इसमें विकल्प नहीं है। तो चलिए पहले 24 तत्व कौन कौन से हैं ये कौन बताएँगे? यहाँ दो हाथ खड़े किए जा रहे हैं, पर मैं प्रयास करूँगा कि अन्य भक्त भी भागीदारी करें, अपनी उपस्थिति दर्ज कराएँ कक्षा में। आ, कौन बताना चाहेंगे?
मंजू माता जी और राधा माता जी तो हाथ खड़ा किए हुए हैं। यदि अन्य कोई और भक्त उत्तर देना चाहें तो।
हाँ जी मैं बताती हूँ।
हाँ नर्मदा माता जी बताइए।
भाई भगवान बताते हैं कि शरीर चौबीस तत्वों से बना है वो है पंच महाभूत
हम्म।
प्लस पांच ज्ञानेंद्रियां
हम्म।
प्लस पांच कर्मेंद्रियां
हम्म।
और पांच इंद्रियों के विषय प्लस पांच इंद्रियों के विषय तथा मन बुद्धि अहंकार और प्रधान।
बहुत सुंदर। मन, बुद्धि, अहंकार और प्रधान। बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया माता जी।
हाँ जी।
तो देखिए ये 24 तत्व हैं। अभी हमने क्या पढ़ा था थोड़ी देर पहले स्लाइड में, ज्ञान किसे कहते हैं? ज्ञान में हमने पढ़ा था शरीर का ज्ञान, आत्मा का ज्ञान और परमात्मा का ज्ञान।
हाँ हाँ जी।
तो ये जो है 24 तत्व जो है, ये प्रकृति कैसे बनी हुई है, हमारे चारों तरफ जो प्रकृति है, शरीर भी उसी प्रकृति का ही हिस्सा है। तो प्रकृति किन तत्वों से बनी हुई है, उन तत्वों का उल्लेख यहाँ पर किया गया है।
हाँ जी।
पांच महाभूत, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, पांच ज्ञान इंद्रियां।
हाँ जी।
ज्ञान इंद्रियां मतलब इन इंद्रियों के माध्यम से जो व्यक्ति है, जो जीवात्मा है, वो अपने चारों तरफ का ज्ञान उसको होता है। आंख, नाक, कान, जिह्वा, त्वचा। कर्मेंद्रियां, कर्मेंद्रियों से वो कोई ना कोई कार्य करता है, जैसे वाणी, हाथ, पांव, गुदा और लिंग। इसके अलावा पांच इंद्रिय विषय भी हैं, जो इंद्रियां हैं वो इंद्रिय विषयों में।
हाँ जी। हाँ जी।
तो आंख के लिए तो रूप हो गया, नाक के लिए ध्वनि,
हाँ जी सब रस रूप रस गंध हाँ जी ये पांच सब
नाक के लिए गंध हो गई, कान के लिए ध्वनि, जिह्वा के लिए स्वाद और त्वचा के लिए स्पर्श।
हाँ जी।
और उसके अलावा सूक्ष्म जो तत्व हैं वो है मन, बुद्धि और अहंकार।
बस हाँ जी।
और जो चौथा ये तत्व है यह है प्रधान।
हाँ।
तो ये तो 24 तत्व हो गए। बहुत सुंदर उत्तर दिया माता जी। अच्छा, अब छह विकार कौन कौन से हैं
छः
प्रधान क्या चीज होती है?
ये कौन बताएंगे?
प्रधान
छः।
प्रधान, प्रधान प्रभु जी, जैसे ये जितने भी ये जितने भी ये तत्व है ना, ये पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, आंख, नाक, कान, जिह्वा, त्वचा, ये जितने भी हैं, मन, बुद्धि, अहंकार, ये एक समय में, मतलब जब आ, प्रकृति का विलय होता है, मतलब सृष्टि का जब विनाश होता है, जब प्रलय आती है, जब सब कुछ एक तरीके से समाप्त हो जाता है, तो ये सारी की सारी चीजें जो हैं एक बड़ा ही सूक्ष्म रूप ले लेती हैं और उसको प्रधान कहा जाता है।
बता दीजिए।
और प्रधान के रूप में ये भगवान महाविष्णु के शरीर में ये एक तरीके से विश्राम करती हैं, मतलब उनमें उनमें समा जाती हैं। तो ये एक बड़ा ही सूक्ष्म तत्व है जिसे प्रधान कहा जाता है।
Is that also मूल प्रकृति इसी को बोलते हैं?
मूल प्रकृति कह सकते हैं, मतलब जो आपने, जो आप मूल मतलब रूट, रूट हो गया, जिसे कहते हैं बेसिक, बेसिक, बेसिक प्रकृति, उसको बोल सकते हैं। मतलब ये कह सकते हैं कि प्रकृति एक तरीके से अपनी सुप्त अवस्था में है, उसको प्रधान कहते हैं।
Thank you.
हाँ जी।
चलिए आगे छह विकार कौन से हैं ये कौन बताएगा?
हाँ जी ये इच्छा द्वेष सुख दुख ये
हम्म। इच्छा द्वेष सुख दुख।
और ये दुख जीवन के जीवन के लक्षण और धैर्य ये क्या है? ये नहीं समझ आया मेरे को भी लिख तो हाँ जी।
हाँ। हाँ मैं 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 समझाता हूँ जी। चेतना और धृति चेतना और धृति। देखिए ये समझिए ये जो ये जो 24 तत्व हैं ये 24 तत्व जो हैं इनमें चेतना नहीं होती है।
अच्छा जी।
ये एक तरीके से आ, बिल्कुल आ, जिसे कहते हैं ना डेड मैटर है। डेड मैटर मतलब मृत समान है। इनमें अपना कोई चेतना नहीं होती है।
हाँ जी हाँ ठीक है।
लेकिन जब लेकिन इन इनसे शरीर का निर्माण होता है। इनसे शरीर का निर्माण होता है।
हाँ जी।
तो इस शरीर के अंदर जब आत्मा प्रवेश करती है जब जो चेतन होती है जो जिसके अंदर सोचने समझने की एक तरीके से क्षमता होती है तब एक शरीर बनता है मतलब एक पूरा शरीर बनता है जिससे जैसे मैं आपसे बातें कर रहा हूँ आप मुझे उत्तर दे रही हैं तो ये पूरा का पूरा शरीर है है ना?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ के मिलन से क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ के संयोजन से एक जीव जीव जो है वो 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 बनता है।
हाँ जी।
जो भी पूरा प्रकृति में आप देखते हैं वो क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ का संयोजन है बराबर?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो जब इस शरीर के अंदर आत्मा प्रवेश करता है,
हाँ जी।
है जब इन इन भौतिक तत्वों के साथ आ, मिलकर जब आत्मा प्रवेश करता है तो इस शरीर के अंदर कई प्रकार के विकार पैदा होते हैं मतलब बदलाव आते हैं।
अच्छा जी ठीक है।
जैसे जैसे इस शरीर के अंदर इच्छा का इच्छा की भावना होती है।
हाँ जी।
मान लीजिए आपने कोई वस्तु देखी आपने उसकी इच्छा करी तो इच्छा एक विकार हो गया।
हाँ जी।
एक एक चेंज हो गया एक मॉडिफिकेशन हो गया आपके शरीर के अंदर वो है ना?
अच्छा जी। हाँ जी।
फिर कोई द्वेष मतलब कोई चीज़ यदि आप किसी चीज़ से घृणा करती हैं या करती हैं तो उसका द्वेष आपके मन में वो भी एक प्रकार का विकार हो गया। वो इच्छा से अलग है वो इच्छा से अलग है।
विकार हो गया। हाँ जी।
इच्छा एक प्रकार का विकार है द्वेष दूसरे प्रकार का विकार है।
जी।
जब इच्छा पूरी हो जाती है तो सुख की भावना होती है
हाँ। हाँ जी।
है ना? जब इच्छा पूरी नहीं होती तो दुख की भावना होती है
अच्छा जी।
बराबर है? और ये जो चेतना है ये चेतना वास्तव में जब जब जैसे इस शरीर के अंदर जो जीवन के लक्षण हैं जब ये जो जब जो चेतना है बाहर की भौतिक दुनिया के अंदर वो आसक्त होती है उनके साथ जुड़ी होती है तो उसको चेतना यहाँ कहा गया है जीवन के लक्षण।
अच्छा।
है?
ये बाहर की तरफ जुड़ी होती है इसलिए विकार का है क्या इनको चेतना और दृष्टि को?
धृति हाँ हाँ विकार विकार इसलिए कहा गया है क्योंकि इससे आप जब बाहर के बाहर की जीवन बाहर की दुनिया के साथ जब आपका मतलब एक तरीके से इंटरेक्शन होता है जब जुड़ाव होता है तो इस चेतना के अंदर मतलब ये ये चेतना जो है जो बाहर की दुनिया के साथ जो जुड़ी हुई है अटकी हुई है उसको चेतना बोलते हैं जीवन का लक्षण।
जहाँ जुड़ाव हो जाए। हाँ जी। हाँ जी। हाँ। हाँ जीवन का लक्षण।
हाँ और और धृति बोलते हैं धृति बोलते हैं कन्विक्शन को। मान लीजिए जैसे आ, किसी के मन में ये भावना हो कि भाई पाकिस्तानी लोग जो हैं वो तो बहुत खराब होते हैं, या यूक्रेन वाला सोचेगा कि रशिया वाला बहुत खराब होता है, या रशिया वाला सोचेगा यूक्रेन वाला बहुत खराब होता है। इसको धृति बोलते हैं, इसको धृति बोलते हैं।
हाँ जी।
तो ये सब विकार हैं। उसके बाद देखिए विकारों की जो लिस्ट है ये यहीं समाप्त नहीं हो जाती है, है ना।
हाँ जी।
तो यहाँ प्रभुपाद जी ने अपने तात्पर्य में क्या लिखा है, जो व्यक्ति इन 24 तत्वों को उनके विकारों समेत जानना चाहता है उसे विस्तार से दर्शन का अध्ययन करना चाहिए। भगवत गीता में केवल सारांश दिया गया है।
सारांश दिया है।
हाँ जी। अब जैसे अब जैसे देखिए, जब आत्मा शरीर में होता है तो शरीर बढ़ता भी है। जब छोटा बच्चा होता है, छोटे बच्चे से वो बड़ा युवक हो जाता है, है ना।
हाँ। हाँ। होता है। हाँ जी।
मृत मृत शरीर तो नहीं बढ़ता, मृत शरीर का तो उसके अंदर तो कोई, वो तो केवल सड़ता है।
हाँ वो तो सड़ता है।
अगर कोई शरीर मृत, वो अगर कोई शरीर मृत हो जाए तो वो केवल सड़ता है।
हाँ जी।
लेकिन आत्मा जब शरीर के अंदर होती है तो वो शरीर बढ़ता है, है ना।
हाँ जी।
उस शरीर पे मान लीजिए कोई घाव लग जाए
हाँ जी।
तो वो घाव भी भर जाता है,
हाँ जी।
है ना, अपने आप भर जाता है। मान लीजिए कई बार आप कोई पट्टी वगैरह भी नहीं करें, छोटा सा कट लग जाए तो छोटा सा कट अगर आप वो छोड़ दें तो वो कुछ समय बाद, पांच सात दिन बाद वो वो भर जाता है घाव।
हाँ भर जाता हाँ जी।
इस प्रकार से शरीर के अंदर वृद्धावस्था भी आती है, शरीर के अंदर बीमारी भी उत्पन्न होती है। तो ये सब विकार कैसे आते हैं? ये सब विकार इसीलिए आते हैं क्योंकि आत्मा शरीर के अंदर उपस्थित है,
हाँ जी।
तो इसलिए इनको यहाँ पर विकार बताया गया है। ये जिसे बोलते हैं ना, देखिए यहाँ इन सबको संक्षेप में कर्म तथा क्षेत्र तथा उनकी अंतः क्रियाएं, अंतः क्रियाएं मतलब आपस में ये जो एक दूसरे के साथ जब ये रिएक्ट करती हैं, कार्य करती हैं, तो इनको इनको विकार का विकार कहा गया है यहाँ पर।
अच्छा जी, मैं तो ये समझ ही नहीं आया था बिल्कुल, आज बहुत अच्छे से आप समझाया कि इनको भी विकार ही कहते हैं, चेतना और धृति को।
हाँ देख, हाँ माता जी
सर प्रभु जी फिर सर हाँ तो ये क्या है फिर वो जन्म मृत्यु फिर उसके अलग अलग जो स्टेजेस होते हैं उसको हम क्या बोल सकते हैं सर?
बताइए।
हम्म।
देखिए जन्म और मृत्यु, जन्म और मृत्यु जो है वो जीवन में एक प्रकार का माइलस्टोन है, या जिस जिसे कहते हैं एक एक प्रकार का आ, आ, एक इम्पोर्टेंट या एक महत्वपूर्ण एक तरीके से आ, आ, स्तर कह लीजिए, या एक माइलस्टोन क्या बोलेंगे, मील का पत्थर, एक पड़ाव, पड़ाव जीवन में एक, उसको उसको विकार नहीं कहेंगे, हाँ उसको विकार नहीं कहेंगे।
जैसे वो अ, उसको विकार नहीं कहते क्योंकि वो शरीर चेंज होता है। अच्छा।
जन्म तो एक प्रकार का पड़ाव है कि भाई आत्मा ने अब एक नया शरीर लिया है और शरीर जो है वो इस इस भौतिक जगत में वो अब प्रकट हो गया है, वो आ गया है, उत्पन्न हो गया है।
अच्छा।
और मृत्यु मतलब, मृत्यु मतलब अब आत्मा जो है वो शरीर छोड़कर दूसरा शरीर ग्रहण करने चला गया है, वो मृत्यु हो गया, वो मृत्यु हो गया।
अच्छा हाँ। ओके हाँ। अच्छा।
लेकिन लेकिन इस बीच जब आत्मा और शरीर साथ साथ हैं तो इस शरीर के अंदर कई बदलाव होते हैं।
शरीर के अंदर कई बदलाव होते हैं, उनको यहाँ इच्छा, द्वेष, सुख, दुख, चेतना, धृति, इसको ये कहा गया है।
ठीक है हाँ ओके सर।
है ना? ठीक है जी।
हाँ।
ठीक है जी।
चलिए धन्यवाद।
हाँ धन्यवाद आप।
आगे चलते हैं। ज्ञान की प्रक्रिया के कितने अंग होते हैं? श्री कृष्ण ने अध्याय तेरह में ज्ञान की प्रक्रिया के कितने अंगों का विवरण दिया है? पाँच, दस, पंद्रह, बीस। कौन बताएँगे? तो आसान सा प्रश्न है। अजीता माता जी बताइए। अजीता माता जी आप सुन सकती हैं? आप बताइए। आपका हाथ मैं देख सकता हूँ, आपने खड़ा किया है। कोई बात नहीं। राधा माता जी आप बताइए।
बीस डी।
बीस, हाँ जी, बिल्कुल सही। बीस उत्तर है इसका। ये आठ से लेके बारहवें श्लोक में ज्ञान की प्रक्रिया है ना, अर्जुन ने छह प्रश्न पूछे थे, उसमें एक प्रश्न ये भी था कि ज्ञान क्या होता है, ज्ञान क्या होता है।
सात बीस।
तो ज्ञान के बारे में बताया था कि भी आत्मा, परमात्मा और शरीर का ज्ञान जो है वो वो उसको ज्ञान बोलते हैं, है ना।
અવાજ બરોબર છે.
तो अब यहाँ पर आठवें से लेके बारहवें श्लोक में भगवान बता रहे हैं कि इसकी प्रक्रिया क्या होती है, इस ज्ञान तक हम कैसे पहुँचे, आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है, शरीर क्या है, इसके बारे में गहराई से अगर हमको समझना है तो उसके लिए हमें कौन सी प्रक्रिया का सहायता लेनी चाहिए, वो इन श्लोकों में बताया गया है। देखिए नौवें श्लोक में हम कुछ ये ज्ञान की प्रक्रिया के अनेक अंगों में वह कौन सा अंग है जिसे विकसित करने पर अन्य 19 अंग स्वतः विकसित हो जाते हैं। भक्तिर अव्यभिचारिणी, हाँ, श्री कृष्ण की अनन्य भक्ति, अमानित्वम विनम्रता, आर्जवम सरलता, वैराग्यम वैराग्य। तो भगवान श्री कृष्ण ने 20 आइटम वहाँ पर लिखे हैं। उन 20 आइटमों में से हमने चार आइटम यहाँ पर आपको विकल्प के रूप में यहाँ पर दिए हैं। उनमें से बताइए कि ऐसी वो कौन सा अंग है इन 20 में से जिनमें चार विकल्प आपके सामने हैं, जिसको विकसित करने के बाद अन्य 19 अंग स्वतः ही विकसित हो जाते हैं। कौन बताना चाहेंगे? देखिए,
हाँ जी मैं बताऊँ श्री
ए ए आएगा ए।
हाँ हाँ, नर्मदा माता जी बताना चाह रही हैं भक्तिर अव्यभिचारिणी, बहुत सुंदर।
ए हाँ।
तो
ए ए आएगा
श्री ए
भगवान की, हाँ बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक है उत्तर। और, और किसी का भी उत्तर यही, आशा है सभी का उत्तर यही है।
हाँ यही है मैंने भी किया। ए आएगा ए व्यक्ति वैचरणी कृष्ण के प्रति अनन्य भक्ति।
हाँ जी, हाँ हाँ माता जी बिल्कुल ठीक।
अनन्य भक्ति।
तो देखिए, <clears throat> भक्तिर अव्यभिचारिणी अव्यभिचारिणी किसको बोलते हैं? देखिए, व्यभिचार बोलते हैं, हिंदी में एक शब्द आता है व्यभिचार। व्यभिचार बोला जाता है कि मान लीजिए कोई स्त्री और पुरुष जो है, उनका एक संबंध है, आपस में पति पत्नी है, लेकिन या तो स्त्री कह लीजिए या पति कह लीजिए, जब मान लीजिए किसी दूसरी स्त्री के साथ या और किसी दूसरे पुरुष के साथ वो संबंध बनाने लगे तो उसको क्या बोलते हैं? उसको व्यभिचार बोलते हैं। तो अव्यभिचार किसे बोलते हैं? मतलब किसी दूसरी जगह नहीं जाना है, किसी दूसरी जगह हमको इंटरेस्ट नहीं लेना है।
प्रश्न
तो भक्तिर अव्यभिचारिणी मतलब भगवान की अनन्य भक्ति, भगवान श्री कृष्ण की अनन्य भक्ति, और कोई नहीं, सिर्फ़ भगवान के साथ, भगवान श्री कृष्ण के साथ अनन्य भक्ति, इसको भक्तिर अव्यभिचारिणी बोलते हैं।
अनन्य।
तो उत्तर आपका बिल्कुल ठीक है।
મને
जब हम भक्ति के अंगों में लगते हैं, भगवान के नामों का जप करते हैं, भगवान की कथा श्रवण करते हैं, भगवान के साथ भक्तों, भगवान के भक्तों का संग करते हैं, तो ये भक्ति करने, भक्ति करने का अलग-अलग अंग हैं। तो जब हम ऐसा करते हैं तो हमारे अंदर विनम्रता, सरलता, वैराग्य और बाकी जितने भी भगवान ने यहाँ 19 अंग जो इसमें यहाँ बताए हैं, वो स्वतः ही विकसित हमारे भीतर होने लगते हैं।
बाबू।
तो बहुत सुंदर, सही उत्तर इसका ए, भक्तिर अव्यभिचारिणी है। दसवां प्रश्न, शांति ही, शांति ही, शांति ही किसे कहते हैं? आध्यात्मिक जीवन में प्रगति करने के लिए दृढ़ता, सम्मान की आशा न करना, अन्यों द्वारा किए गए अपमान तथा तिरस्कार को सहना, स्वयं को शरीर न समझना। कौन उत्तर देना चाहेंगे? मंजू माता जी आप बताइए,
हाँ मैं बताऊँ? हाँ जी ठीक है।
नर्मदा माता जी आप बता दीजिए। हाँ जी,
हाँ सी सी अन्यों द्वारा किए गए अपमान तथा तिरस्कार को सहना।
हाँ जी, तो शांति ही बोलते हैं सहन करने को,
सहन करना हाँ जी।
अंग्रेजी, अंग्रेजी में बोलते हैं टॉलरेट करना। है?
टोले हाँ टोले।
तो कोई कुछ छोटा मोटा अपमान कहीं हो जाए, कोई तिरस्कार हमारा कर दे, है, तो इसमें भक्त जो होता है, जो आध्यात्मिक जीवन में जो साधक होता है, वो प्रतिशोध नहीं लेता है, वो प्रतिकार नहीं करता है, प्रतिशोध नहीं करता है।
हाँ जी। हाँ जी।
वो सोचता है कि भाई मेरी भक्ति ठीक ठाक चल रही है, छोटी मोटी बात है, कोई बात नहीं, टॉलरेट कर लो, सहन कर लो और आगे चलो, भगवान की तरफ ध्यान लगाओ, इस तरह से सोचता है।
हाँ।
तो शांति किसे कहते हैं? <clears throat> इसे ही कहते हैं शांति। चलिए, सही उत्तर अन्यों द्वारा किए गए अपमान तथा तिरस्कार को सहना। अगला जो गुण है, गुरु के पास जाना। मनुष्य को चाहिए कि डैश गुरु के पास जाए और उसे अपनी डैश अर्पित करे।
अच्छा विकल्प क्या है? विनम्रता पूर्वक और सेवाएँ पूर्वक और सेवाएँ श्रद्धा पूर्वक और संपत्ति, धन के साथ और आदर भावना। तो राधा माता जी बताइए, क्या उत्तर देंगी आप इसका?
विनम्रता पूर्वक सेवाएँ विनम्रता पूर्वक सेवाएँ।
विनम्रता पूर्वक और सेवाएँ, है ना?
सेवाएँ।
तो समझा सक, समझा सकती हैं थोड़ा सा इसके बारे में?
सेवाएँ ए।
मनुष्य को चाहिए कि विनम्रता पूर्वक गुरु के पास जाएँ और उसे अपनी सेवाएँ अर्पित करें, हैं? तो
अपनी सेवा उसको उसकी सेवाएँ करे उसको जो कुछ भी माँगता है यानी फूल अर्पण करे उसको फल अर्पण करे उसको कुछ तकलीफ़ हो तो उसके सेवा करे।
जी। जी जी जी।
ऐसे।
बहुत सुंदर। देखिए, जब हम आध्यात्मिक ज्ञान लेने किसी प्रामाणिक गुरु के पास जाते हैं तो हमें विनम्रता पूर्वक उनके पास जाना चाहिए। एक तरीके से अहंकार की भावना लेकर या कि भाई मैं बहुत बड़ा श्रेष्ठ व्यक्ति हूँ, ऐसी भावना लेकर आध्यात्मिक गुरु जो प्रामाणिक गुरु होते हैं, उनके पास हमको नहीं जाना चाहिए। तो जब हम विनम्रता से जाते हैं और विनम्रता से अपने आध्यात्मिक शंकाओं के बारे में उनसे पूछते हैं तो उनसे हमें आध्यात्मिक जीवन में जो बातें होती हैं उनके बारे में पता लगता है। और जब हम ऐसे किसी प्रामाणिक गुरु की छोटी मोटी कोई सेवा कर देते हैं तो गुरु जो आध्यात्मिक प्रगति किए हुए जो लोग होते हैं, वो हृदय में बड़े उदार होते हैं। उनके, उनका हृदय जो है बड़ा जल्दी ऐसे व्यक्ति के प्रति आकर्षित हो जाता है जो भगवान की ओर आने के लिए उत्सुक है। तो वो विशेष रूप से ऐसे व्यक्ति में रुचि लेते हैं और अपनी कृपा जो है ऐसे व्यक्ति के ऊपर बनाते हैं बनाते हैं। तो इसलिए हमें विनम्रता पूर्वक जाना चाहिए और कोई छोटी मोटी सेवा जिसे भी जो भी हमारे आ, हम जिसके लिए सक्षम हैं जो आसानी से सरलता से कर सकते हैं वो करने का प्रयास ऐसे किसी प्रामाणिक गुरु के लिए करना चाहिए। उसमें गुरु का गुरु का कोई मतलब उसमें भला नहीं है उसमें जो हमारा मतलब जो आध्यात्मिक रूप से जो व्यक्ति जो अप्रोच करता है जो पहुँचता है गुरु के पास उसका बहुत भला होता है उसको बहुत लाभ मिलता है। सही उत्तर है विनम्रता पूर्वक और सेवाएँ। पवित्रता शौचम कितने प्रकार की पवित्रता बताई गई है? एक दो तीन चार। कौन देंगे उत्तर? बताइए अन्य कोई भक्त देना चाहेंगे इसका उत्तर? तो सरल सा उत्तर है। मैं देख रहा हूँ बहुत
हरे कृष्णा
दो
सारे।
प्रभु जी।
दो।
हाँ बताइए। हाँ रविंद्र प्रभु जी ने दिया उत्तर। दो प्रभु जी फिर थोड़ा समझाइए भी भक्तों को कक्षा में कि दो प्रकार की पवित्रताएँ कौन कौन सी हैं?
बाह्य और आंतरिक।
बाह्य और आंतरिक। बाह्य बाह्य पवित्रता में क्या आता है? कैसे बताएँगे?
आ, उसमें बाह्य में अहिंसा वगैरह सब शरीर की सफ़ाई वगैरह इत्यादि।
हाँ जी हाँ जी, शरीर की सफ़ाई बहुत सुंदर। और आंतरिक पवित्रता?
हम्म। मन को
हाँ जी तो मन को हम पवि, मन को पवित्र कैसे रख सकते हैं?
मन को अपना शुद्ध रखें। भाई अपने आध्यात्मिक में पुस्तकों का ज्ञान करना सत्संग करना कीर्तन करना।
हम्म, बहुत सुंदर हम्म, जी बहुत बढ़िया। हाँ तो बहुत अच्छा उत्तर दिया प्रभु जी ने। बाहरी शुद्धता बाहरी पवित्रता मतलब अपना शरीर साफ़ रखना अपना घर बार जहाँ हम रहते हैं वो साफ़ रखना अपना वातावरण साफ़ रखना। और भीतर की पवित्रता क्या है? भीतर की सबसे पवित्रता बनाने का सबसे सरल तरीका है भगवान के बारे में अपने आप को हर समय उनमें मन लगाए रखना। और उसका सबसे सरल उपाय कलयुग में क्या बताया गया है? भगवान के नामों का जप करना। हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण कृष्ण, हरे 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 राम हरे राम राम राम, हरे हरे। तो जब हम भगवान के नामों का जप करते हैं तो ये हमारे अंदर एक पवित्र वातावरण हमारे भीतर वो उसका निर्माण करता है। तो सही उत्तर इसका है बी दो। बहुत सुंदर प्रभु जी, धन्यवाद।
लैग पाए हो सकता है आंतरिक शौच के लिए लैग पाए चलेगा?
हाँ लैग पाई जी जो lust anger greed pride illusion envy ये तो एक तरीके से मलिनता हो गई, कलमश हो गए।
लास्ट उसका ना अवॉइड करना तो अवॉइड लैग पाए।
तो हाँ तो जब हम हाँ तो जब हम भगवान के नामों का जप करते हैं तो भगवान के नामों का जप तो एक प्रकार से साबुन हो गया। और lust anger greed pride illusion envy या हिंदी में कहें काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर्य, ये जो छह विकार हैं, ये मैल के समान हो गए। ये गंदगी के समान हो गए। तो जब हम भगवान के नामों का जो जप करते हैं, जब उसका साबुन अपने मन के ऊपर मलते हैं तो ये जो मलिनता है, ये जो कलमश है, जो अशुद्धताएँ हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर्य, ये घटती हैं, ये धीरे धीरे कम होती हैं। हमारा मन और हमारी बुद्धि जो है वो शुद्ध होती है।
Thank
हाँ ठीक है ये ठीक है ये।
इंद्रियार्थेषु वैराग्यम। हम्म, अब इस पर हम चर्चा करेंगे। इंद्रियार्थेषु वैराग्यम अर्थात इंद्रिय विषयों का परित्याग। इसकी सर्वश्रेष्ठ विधि क्या है? एकांत स्थान में बैठकर ध्यान लगाकर, मन को दृढ़ बनाकर, आत्मबल को बढ़ाकर, श्री कृष्ण की सेवा में इंद्रियों को लगाकर। तो बताइए क्या उत्तर देंगे आप इसका? कौन देना चाहेंगे उत्तर इसका?
प्रभु जी डी।
आएगा डी।
हाँ तन्वी माता जी ने बोला
डी आएगा।
डी डी फॉर दिल्ली है?
हाँ डी।
श्री कृष्ण की सेवा में इंद्रियों को लगाकर, बहुत सुंदर। तो तन्वी जी थोड़ा समझा सकती हैं कक्षा को, इसका अर्थ क्या है? मतलब इंद्रियों को सेवा में कैसे लगा सकते हैं हम भगवान की?
प्रभु जी जैसे जो नेत्र हैं हमारे वो हम भगवान के विग्रहों का दर्शन करें।
बहुत सुंदर।
कान जो है वो हमें भजन सुनने के लिए आए। और जो भोजन है उस पे हम तुलसी पत्ती रखकर हम भगवान को मतलब अर्पित करें।
हम्म। जी, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
मतलब भक्ति योग में।
हाँ जी, बहुत सुंदर। है, अपने चरणों को ले जाएँ भगवान का मंदिर तक जाने के लिए, हाथों को उसमें भगवान के ऊपर फूल चढ़ाने के लिए।
भगवान
इस तरह से आप इंद्रियों का जब हम भगवान की सेवा में इस्तेमाल करते हैं, प्रयोग करते हैं, तो हमारी इंद्रियाँ जो हैं वो इंद्रियाँ जो हैं वो शुद्ध होती हैं।
सेवा उसकी सेवा करे हाथ से।
वो वास्तव में इंद्रियों का वैराग्य है।
उसको स्नान कराए, भोग कराए।
इंद्रियों को भग, हाँ, भगवान को स्नान कराएँ, भोग लगाएँ, बहुत सुंदर। हाँ जी, यही सब इंद्रियों का वैराग्य यही है। बहुत अच्छा उत्तर दिया आपने। इंद्रियों, श्री कृष्ण की सेवा में इंद्रियों को लगाकर। <clears throat> घर को वैकुंठ कैसे बनाएँ? देखिए बड़ा अच्छा प्रश्न है। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके घर में सुख शांति हो, भगवान वैकुंठ जैसा वातावरण हो। तो प्रभुपाद जी ने अपने तात्पर्य में कुछ तरीके बताए हैं घर को वैकुंठ कैसे बनाएँ। है वो देखिए, परिवार के सदस्य मिलकर भगवान के नाम का कीर्तन करें। परिवार के सदस्य मिलकर गीता भागवतम जैसे ग्रंथों पर विचार विमर्श करें। परिवार के सदस्य मिलकर अर्चा विग्रह की उपासना करें। श्री कृष्ण को अर्पित भोग को उच्चिष्ट ग्रहण करें। भोग का उच्चिष्ट ग्रहण करें। उच्चिष्ट मतलब उनका झूठा, उनका छोड़ा हुआ। और ई सभी विकल्प सही हैं। बताइए कौन उत्तर देना चाहे?
सभी विकल्प सही है।
प्रभु जी ई।
अरे तो अरे भाई तो एकदम स्पष्ट सभी लोगों को मालूम है। अजीता जी ने भी बताया, तन्वी जी ने भी बताया।
सभी विकल्प सही है।
चलिए हाँ बिल्कुल ठीक जी, आपको पूरे नंबर मिलेंगे। हाँ जी।
सभी विकल्प सही है।
जी माता जी, सही उत्तर सभी विकल्प सही हैं। तो देखिए, यदि हम इस प्रकार के कार्यकलाप अपने घर परिवार में बढ़ाएँ, इनकी इनकी मात्रा अपने जीवन में, अपने कार्यकलापों में, परिवार के सदस्य जब एक साथ मिलकर कीर्तन करें, भगवान की कथा का श्रवण करें, पूजा इत्यादि करें, भोग इत्यादि लगाते रहें, तो इससे घर का वातावरण जो है वो वैकुंठ जैसा बनता है, शुद्धता आती है, एक एक पवित्रता जो है वो घर में बनती है। तो ये आप देखिए, आपको फॉर्मूला पता लग गया। अब आप देखिए, आप, आप, आप बड़ा सरल सा फॉर्मूला है, आप इसको अपना सकते हैं बड़े आसानी से। ये कौन है? ये मतलब जानने वाला, जानने योग्य क्या है? इनमें से कौन जानने योग्य है? आत्मा, परमात्मा दोनों कोई नहीं।
परमात्मा।
परमात्मा।
दोनों दोनों।
हम्म, चलिए दोनों एक एक वोट आया है दोनों का एक वोट आया है परमात्मा का। बताइए।
दोनों
दोनों जानने लायक है।
है दोनों
दोनों आत्मा और परमात्मा।
आत्मा और परमात्मा दोनों का जानना जरूरी है।
आत्मा और परमात्मा दोनों जानने लायक हैं। बहुत सुंदर बहुत सुंदर।
हम्म?
तो परमात्मा तो जानने लायक है वो तो है ही लेकिन आत्मा को भी जानना आवश्यक है।
પાસે જોઈએ આવતા
ये जानना आवश्यक है कि भाई आत्मा जो है वो परमात्मा का ही अंश है और आत्मा वास्तव में परमात्मा का सेवक है, परमात्मा की सेवा। तो आत्मा और परमात्मा में सेवक और सेव्य मतलब स्वामी और सेवक, इस प्रकार का संबंध है। तो ये जब हम समझने लगते हैं तो आज वर्तमान में हमारी परिस्थिति क्या है? वर्तमान परिस्थिति ये है कि हम सोचते हैं कि हम तो स्वामी हैं, हैं और ये प्रकृति जो है ये हम हमें इस प्रकृति के ऊपर अपना स्वामित्व जो है उसको ज़ाहिर करना है, उसको लगाना है, है? तो इसी इसी तरीके से पूरी दुनिया चल रही है। पूरी दुनिया में क्या हो रहा है? रूस सोच रहा है कि मैं तो यूक्रेन का स्वामी हूँ, मैं तो इस, इस यूक्रेन को आ, अपना आ, अपने स्वामित्व का वो दिखाकर, डर दिखाकर उसको अपने कब्जे में कर सकता हूँ या उस पर अपनी इच्छा चला सकता हूँ। लेकिन वास्तव में स्वामी कौन है? वास्तव में स्वामी है भगवान। और हम क्या हैं? हम तो मात्र भगवान के सेवक हैं। हम कुछ समय के लिए इस धरती पर आते हैं, कुछ समय के लिए कुछ एक शरीर धारण करते हैं और मूर्खतावश ये सोच बैठते हैं कि हम तो इस शरीर के स्वामी हैं, पर वास्तविक स्वामी कौन है? वास्तविक स्वामी भगवान है और जीवात्मा तो सिर्फ़ एक सेवक के समान है। तो दोनों ये चीज़ें जानना आवश्यक है कि आत्मा कौन है? आत्मा भगवान का अंश है। परमात्मा कौन है? परमात्मा परम पुरुष है, वो स्वामी है। और आत्मा जो है वो भगवान की सेवा में, उसका सही संबंध, सही स्थान भगवान की सेवा में है। तो ये सारी बातें हमारे लिए जानने योग्य हैं, इसको गे कहते हैं। तो सही उत्तर है सी, दोनों। भगवान इंद्रियों से रहित, इसका अर्थ क्या है? भगवान इंद्रियों से रहित हैं, इस कथन का क्या अर्थ है? भगवान की इंद्रियाँ नहीं होती हैं, भगवान की इंद्रियाँ हमारी इंद्रियों जैसी नहीं होती हैं, भगवान की इंद्रियों, भगवान को इंद्रियों से नहीं समझा जा सकता है, भगवान को इंद्रियों की कोई आवश्यकता नहीं है। बताइए इसको कौन समझाएगा, ये थोड़ा कठिन है।
डी।
हाँ जी, चलिए मैं राधा माता जी को बोलता हूँ। माता जी बताइए।
क्या हो सी।
हाँ जी, बी बी आंसर है कि भगवान की इंद्रिया हमारी इंद्रिया जैसी नहीं होती है। वो कोई भी इंद्रिय से, कोई भी इंद्रिय से अपना काम कर सकते हैं।
बी फॉर हाँ हाँ।
हम सिर्फ आँखों से देख सकते हैं, वो पैरों से भी देख सकते हैं।
हम्म।
हम सिर्फ मुँह से भी खा सकते हैं, वो आ, कोई भी इंद्रिय से, कान से भी खा सकते हैं। तो हमारी और इंद्रिया में अंतर है।
बराबर।
जी हाँ ये बात तो ये बात तो आपने बहुत अच्छी बताई। इसके अलावा और भी कोई बात आ, मतलब तरीके से समझाया जा सकता है कि भगवान की इंद्रियाँ हमारी इंद्रियों जैसी नहीं होती हैं मतलब क्या?
हमारा शरीर और उनके हमारा आत्मा और शरीर डिफरेंट है उनका आत्मा और शरीर दोनों एक ही है उनमें कोई डिफरेंस
वो तीनों
बहुत सुंदर उनमें कोई डिफरेंस नहीं है बहुत सुंदर।
है।
तो देखिए माता जी ने बहुत अच्छी बात बताई कि जैसे हमारा शरीर अलग है और आत्मा अलग है, है जब मृत्यु होती है तो आत्मा शरीर छोड़ के चला जाता है। तो आत्मा अलग है शरीर अलग है लेकिन भगवान के केस में आत्मा और शरीर में कोई अंतर नहीं है। आत्मा और शरीर में कोई अंतर नहीं है। तो आत्मा और शरीर दोनों आध्यात्मिक हैं। हमारा आत्मा आध्यात्मिक है शरीर तो जड़ वस्तु है शरीर आध्यात्मिक नहीं है शरीर तो भौतिक है भौतिक वस्तु है। तो ये बहुत अच्छी बात बताई माता जी ने।
उनकी इंद्रियाँ आध्यात्मिक
तो भग, भगवान की इंद्रियाँ जो है वो आध्यात्मिक होती हैं। हमारी इंद्रियाँ जो है जैसे आँख है हमारी इंद्रियाँ भौतिक हैं। हमारे यदि भौतिक इंद्रियाँ नहीं काम करना बंद कर दें तो हम इंद्रियों का लाभ नहीं ले सकते हैं। लेकिन भगवान के साथ ये स्थिति नहीं है। भगवान की इंद्रियाँ आध्यात्मिक होती हैं वो हमारे जैसी नहीं होती हैं। बहुत अच्छा उत्तर दिया आपने। सही उत्तर है भगवान की इंद्रियाँ हमारी इंद्रियों जैसी नहीं होती हैं। परमात्मा का विभाजन। यदि परमात्मा सबके हृदय में उपस्थित हैं तो क्या इसका अर्थ है कि उनका विभाजन हो जाता है? हाँ नहीं तो सरल सा उत्तर है बताइए कौन बताएँगे?
नहीं होता।
नहीं होता है।
नहीं परमात्मा का विभाजन नहीं होता है बहुत सुंदर। तो एक एक प्रभुपाद जी ने अपने तात्पर्य में एक उपमा देकर ये बात समझाई है तो आप याद है आप लोगों को?
દબાવવાનું હોય છે.
जैसे सूर्य
હોયા વગર.
हाँ, कोई बोल तो रहा है पीछे पीछे सूर्य का कुछ।
बताओ इसमें।
ના બોલું ને પછી.
सूर्य का उदाहरण दिया।
कौन बताना चाहेंगे? रविंद्र प्रभु आप बताना चाहेंगे?
हाँ जी।
हाँ बताइए।
इसकी सूर्य से दी गई है उपमा जी।
सूर्य से दी गई उपमा बहुत सुंदर। क्या है उपमा बताएँगे?
सूर्य एक रहता है एक जगह दिखाई
सूर्य रहता है एक जगह लेकिन जो है दिखाई सारे संसार को सारे पुरुष को दिखाई देता है सभी को।
हाँ बहुत सुंदर। तो ऑस्ट्रेलिया वाला सोचता है कि ये तो सूर्य मेरा है भारत वाला सोचता है तो सूर्य मेरा है
हाँ।
इधर भी दिखता है दिखता है इधर भी दिखता है।
सूर्य तो एक ही है। अब अमेरिका वाला सोचता है तो भैया तो अमेरिका का सूर्य है लेकिन वास्तव में सूर्य तो एक ही है। सूर्य तो एक ही है। इसका एक और भी था ये था कि मान लीजिए आप एक घड़ दस दस घड़े लें और दस घड़ों में पानी भर दें तो दस घड़ों में दस प्रकार के दस सूर्यों के प्रतिबिंब जो है वो आ जाएँगे।
तो अलग अलग घड़ों में अलग अलग सूर्य है, लेकिन फिर भी सूर्य एक ही है।
एक ही है ठीक।
तो इसी तरीके से ये समझ सकते हैं कि भगवान जो है उनका विभाजन नहीं होता है, लेकिन वो सभी शरीरों में वो उपस्थित रहते हैं, सबके हृदय में उपस्थित रहते हैं। आपके हृदय में, मेरे हृदय में, है, बाकी सन्य भक्त जो भी, सबके हृदय में भगवान उपस्थित है, लेकिन फिर भी भगवान एक ही है। इसीलिए भगवान आरंभ में कहते हैं, मैं सभी शरीरों को जानता हूँ, है, और जो आत्मा है वो केवल उसी शरीर को जानता है जिसमें वो उपस्थित होता है। तो इस तरह से आप समझ सकते हैं इन चीजों को। सही उत्तर है, भगवान का विभाजन नहीं होता है, वो बने रहते हैं, वो एक ही है। प्रकृति अनादि कैसे है, है? ये बड़ा टेक्निकल सवाल पूछ लिया हम। देखिए श्लोक तेरह बीस में प्रकृति को अनादि कहा गया है, इस तथ्य को सरल शब्दों में समझाएँ। तो बताइए कौन समझाएँगे? तन्वी जी आप समझाना चाहेंगी?
प्रभु जी हाँ जी समझा।
हाँ बताइए।
प्रकृति को अनादि बोला गया है क्योंकि प्रकृति शाश्वत है, वो हमेशा से थी और हमेशा ही रहती है।
हम्म।
जैसे मैंने अपने आंसर में लिखा था, जैसे कोई कुम्हार है वो मिट्टी के बर्तन बनाता है, वो सौ तरह के बर्तन बनाता है, मटकी भी, तवा भी बनाएगा, उसमें वो बहुत तरह के बर्तन बन, बनाता है, लेकिन उसका अ, फिर अगर जो वो तोड़ भी देगा उन बर्तनों को तो उसका जो मूल रूप है वो मिट्टी ही रह जाएगी।
हाँ जी। हम्म हम्म मिट्टी नष्ट नहीं होती है।
मिट्टी नष्ट नहीं होती, तो जो उसका रॉ मटेरियल है वो हमेशा ही सेम रहेगा।
हाँ।
जैसे हमने कोई पौधा भी लगाया है तो पौधा नष्ट हो जाएगा, लेकिन वो बीज उसमें अंदर पड़ा है तो वो फिर दोबारा से वो पौधा बन जाएगा थोड़े दिनों के बाद।
हाँ हाँ। जिस भी जिस भी जिस भी चीजों से वो पौधा बना है, nitrogen, hydrogen, potassium, sulphate, etcetera etcetera, हवा से, पानी से, वो प्रकृति में घुल मिल जाएँगे, वो दूस, वो कहीं और चले जाएँगे, लेकिन बने रहेंगे प्रकृति के अंदर ही, है ना?
हवा से, पानी से बने रहेंगे वो प्रकृति के अंदर।
वो कहीं वो कहीं गायब नहीं हो जाएँगे, वो कहीं गायब नहीं हो जाएँगे, वो प्रकृति में बने रहेंगे, वो अपना रूप बदल लेंगे, अपना अपना फॉर्म बदल लेंगे, लेकिन रहेंगे वहीं।
तो इसी जी। जी। जी।
इसीलिए प्रकृति को अनादि कहा गया है।
जी।
तो हमने भगवत गीता में ये तो अध्याय दो से सुनते आ रहे हैं कि आत्मा जो है वो शाश्वत है, उसको ना कोई मार सकता है ना कोई जला सकता है, तो आत्मा तो अनादि है, आत्मा शाश्वत है, लेकिन प्रकृति भी अनादि है।
जी।
ये बात अठारहवें ये ऐसे बीसवें श्लोक में भगवान कहते हैं। तो उसको तन्वी जी ने बहुत अच्छे से समझाया है कुम्हार के बर्तन का उदाहरण लेके। तो देखिए मैंने भी यहाँ उत्तर में कुछ इसी तरह का उदाहरण लिया है।
देखिए, प्रकृति अनादि है, इस कथन का अर्थ यह है कि प्रकृति नित्य है। नित्य मतलब बनी रहती है, कभी इसका विनाश नहीं होता है। प्रकृति 24 तत्वों से मिलकर अलग अलग रूप धारण करती रहती है, किंतु ये 24 तत्व नष्ट नहीं होते, ये अपना रूप बदलते रहते हैं। उदाहरण के लिए जैसे कोई भवन भवन मतलब इमारत, कोई बिल्डिंग, ईंट, पत्थर, सीमेंट इत्यादि से मिलकर बनता है, किंतु नष्ट होने पर अपना आकार खो देता है। किंतु जिस ईंट, पत्थर, सीमेंट इत्यादि से मिलकर यह बनता है, वे नष्ट नहीं होते, वे अपना अस्तित्व बनाए रखते हैं, है ना? और फिर अंत में जैसे ब्रह्मांड है, ब्रह्मांड की उत्पत्ति से पूर्व प्रकृति महाविष्णु के शरीर में लीन रहती है। उत्पत्ति के समय यह प्रकृति पुनः प्रकट हो जाती है। उत्पत्ति के समय पुनः प्रकट हो जाने का मतलब क्या है? देखिए, वैदिक वैदिक ज्ञान में ये बताया गया है कि जो भी ये प्रकृति है जिसमें हम रह रहे हैं, इसका एक दिन अंत होगा, एक दिन इसमें प्रलय आएगी और पूरी की पूरी ये प्रकृति जो है वो नष्ट हो जाएगी। नष्ट होने के बाद ये कहाँ जाएगी? नष्ट होने के बाद ये प्रधान, जैसे हम पहले बता रहे थे, और ये महाविष्णु के शरीर में लीन हो जाएगी। और फिर कुछ समय बाद एक बार फिर महाविष्णु के शरीर से ये प्रकृति पुनः उसका सृजन होगा, उसकी रचना होगी। जो आत्माएँ हैं पुनः ब्रह्मा जी जो हैं वो उनको अलग अलग शरीर देंगे और पुनः ये निर्माण कार्य होगा। तो इस तरह से प्रकृति की ये जो चक्र है, है विलय होना, प्रलय होना और फिर उनका उत्पत्ति होना, उनका सृजन होना, ये चलता रहता है। तो ये जो घटक हैं, प्रकृति के जो घटक हैं, जल, अग्नि, पृथ्वी, वायु, आकाश, ये कहीं जाते नहीं हैं, ये यहीं बने रहते हैं। महाविष्णु के शरीर में चले जाएँगे और जब उसका निर्माण होगा नई सृष्टि का, तो पुनः वापस आ जाएँगे। तो इसलिए प्रकृति को अनादि कहा गया है। बहुत अच्छा उत्तर दिया माता जी, धन्यवाद। भौतिक कारणों और परिणामों का हेतु, देखिए थोड़ा टेक्निकल सवाल आ गया अभी, इक्कीसवां श्लोक है ये। भौतिक कारणों और परिणामों का हेतु कौन है? जीव, प्रकृति, भोगने की प्रवृत्ति, सुख और दुख, ये कौन समझाएगा? ये टेक्निकल सवाल है थोड़ा। भौतिक कारण और उनके परिणामों का हेतु कौन है?
सुख और दुख।
चलिए एक मिनट रुकिए। राकेश प्रभु जी आप आइए मैदान में।
जी प्रभु जी भौतिक कारणों और परिणामों का हेतु प्रकृति है।
अच्छा, बहुत सुंदर उत्तर आपका, बताइए थोड़ा समझा सकते हैं?
प्रभु जी प्रकृति के कारण ही अलग अलग शरीरों का निर्माण होता है। जो अलग अलग शरीर बनते हैं जैसे इन शरीरों में जो जीवात्मा आती है उनके परिणाम अलग अलग होते हैं।
बहुत सुंदर बहुत सुंदर।
जैसे किसी को बंदर का शरीर मिला या किसी को शेर का शरीर मिला तो वो जीवात्मा उसी शरीर के अनुरूप व्यवहार करेगी।
हाँ। हम्म। बराबर, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया उत्तर दिया आपने प्रभु जी। ताली बजा दें, अगर ताली बजा सकते हैं तो बहुत अच्छा उत्तर दिया। देखिए, भौतिक प्रकृति अलग अलग शरीर देती है। प्रभु जी ने उत्तर दिया बंदर का, है तो बंदर का जब शरीर होगा तो बंदर का शरीर में क्या होगा? बंदर जो होता है वो चंचल होता है, नटखट होता है है ना, नकल उतारता है। तो वो स्वभावतः मतलब जो जीवात्मा है वो वैसा स्वभाव उसका बाध्य है वो। मान लीजिए कोई कोई जीवात्मा जो है उसे कुत्ते का शरीर मिल जाए तो कुत्ते का जब शरीर मिल जाएगा तो उसके मुँह से कोई बहुत सुंदर संगीत नहीं निकलेगा, भौंकने की आवाज़ ही निकलेगी। मान लीजिए कोई किसी को सुअर का शरीर मिल जाए तो सुअर के शरीर में उसे जो विष्ठा होती है, जो गंध होता है, वो खाने में उसका बड़ा स्वाद लगता है। उसका स्वाभाविक रुचि इस प्रकार के खाद्य पदार्थ में होती है है ना? तो तो कारण मतलब क्या होगा? भौतिक कारण मतलब शरीर मिलना और परिणाम मतलब उस शरीर का जो विशेषता है, जो उसका विशेष स्वभाव है, वो उसका परिणाम हो गया। <clears throat> और ये सब कहाँ से होता है? ये होता है प्रकृति के माध्यम से। प्रकृति जो है वो अलग अलग शरीरों का निर्माण करती है और उन शरीरों का जब निर्माण होता है तो अलग अलग परिणाम उपस्थित होते हैं। तो ये इसका उत्तर है। राकेश जी ने बहुत अच्छा उत्तर दिया। कठिन श्लोक है ये, इक्कीसवां श्लोक कठिन है, लेकिन उन्होंने बहुत सरलता से, बहुत अच्छे से इसका उत्तर दिया। बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु जी। सही उत्तर है प्रकृति। बीसवां प्रश्न देखिए। जीव के सुख और दुख का हेतु कौन है? जीव के सुख और दुख का हेतु कौन है? प्रकृति, भोगने की प्रवृत्ति, शरीर और आत्मा। ले, राकेश जी इसका भी उत्तर दे दीजिए।
प्रभु जी भी
भोगने की प्रवृत्ति भी
प्रभु जी आ, आ,
भोगने की प्रवृत्ति।
भोगने की प्रवृत्ति।
अरे वाह, ये तो तो कई पंडित इकट्ठे हो गए यहाँ तो फिर इस बहुत सुंदर।
भोगने की प्रवृत्ति।
प्रभु जी वैसे इसमें इसके अनुसार आत्मा है प्रभु जी।
नहीं नहीं, आप आ, बात तो बराबर है, लेकिन वो आत्मा में अगर भोगने की प्रवृत्ति है भौतिकता को।
नहीं नहीं वो भो, भोगने की प्रवृत्ति एक कारण है उसका मगर जीव जो पुरुष है वही संसार में सुख दुख के भोग का कारण है।
हम्म। हाँ, पुरुष पुरुष का अर्थ क्या है? पुरुष का अर्थ है, पुरुष का अर्थ है भोगने वाला, भोगने वाला।
पुरुष का अर्थ आत्मा?
तो वास्तविक पुरुष, हाँ जी,
नहीं जीव जो है जीव को जीव को ही आत्मा कहते हैं ना प्रभु जी जीव आत्मा।
हाँ, जीव आत्मा, जीव को ही, जीव, जीव का मतलब जो शरीर, जो आत्मा शरीर के अंदर बद्ध है उसे जीवात्मा बोलते हैं।
आत्मा को ही जीव या पुरुष कहते हैं। और जीव ही इस संसार में दुख भोगने का कारण है उसमें भोगने की प्रवृत्ति के कारण।
हाँ आत्मा हाँ भोगने की प्रवृत्ति के कारण। तो उसका हेतु वास्तव में अगर जीव अपने भोगने की प्रवृत्ति छोड़ दे तो फिर वो सुख और दुख से मुक्त हो जाएगा।
जी।
तो जीव कारण नहीं है, जीव कारण नहीं है, जीव की भोगने की प्रवृत्ति उसके सुख और दुख का कारण है।
मगर अच्छा। जी प्रभु जी।
है ना? तो जीव तो मान लीजिए अगर भोगने की प्रवृत्ति छोड़ दे, भगवान में भगवान में मस्त हो जाए, भगवान को अपना जीवन का उद्देश्य बना ले, आध्यात्मिक जीवन को अपना उद्देश्य बना ले, तो उसके सुख और दुख का मतलब कारण नहीं रह जाएगा। जीव तो वही रहा अभी भी, आत्मा तो वही रहा।
क्योंकि इसमें इस, इस, इसके श्लोक में भी प्रभु जी इसके अर्थ में भी ये लिखा हुआ है और जीव इस संसार में विविध सुख दुख के भोग का कारण कहा जाता है।
हाँ। हाँ लेकिन अगला श्लोक अगला श्लोक जब आप देखेंगे, पुरुषा प्रकृति स्थो ही भुंगते प्रकृति जान गुणान।
जीव यानी जी।
भुंगते भुंगते मतलब क्या?
भोगने की प्रवृत्ति।
भोग करता, भोगने की प्रवृत्ति, भोगने की प्रवृत्ति, बाईसवां।
प्रवृत्ति।
तो आप यहाँ पे लिख सकते हैं, मैं यहाँ पर 21 22 लिख सकता हूँ यहाँ पे, पर अर्थ अर्थ इसका पुरुष का मतलब प्रभु जी, पुरुष का मतलब ये है जीवात्मा जिसकी भोगने की प्रवृत्ति है।
जी प्रभु जी।
वास्तव में भोगने की, सही भोग की जो हकदार हैं वो है भगवान। जीव जो है जब वो पुरुष के रूप में या भोगने के रूप में कार्य करता है तो वो सुख और दुख का उसका मतलब उदय होता है उसके जीवन में,
जी प्रभु जी। जी।
है ना? तो सही उत्तर है इसका भोगने की प्रवृत्ति।
ठीक है।
आपने अच्छा तर्क किया, आपने अच्छा प्रश्न किया और आ, अच्छा चैलेंज प्रस्तुत किया। धन्यवाद।
चलें जी प्रभु जी मेरे समझ में यही आया पढ़ के। भोगने की प्रवृत्ति तो उसका कारण है निश्चित रूप से।
नहीं नहीं, आप मैं मैं उसी उसी की तो प्रशंसा कर रहा हूँ कि आपने पढ़ के उसकी गहराई में जानने के प्रयास किया। वही तो मैं उसी की तो प्रशंसा मैं कर रहा हूँ आपका।
बोलो।
बहुत अच्छा किया, धन्यवाद।
जी प्रभु जी।
Like an experiencer.
हाँ जी, हाँ ji.
Experiencer is is the one who does that. भोगने की प्रवृत्ति जिसको है, that's an experiencer. Experience is the
experiencer नहीं, enjoy, enjoyer sir, enjoyer, yes, enjoying separately from God, not understanding.
enjoyer. Yeah.
ये नहीं सोचता है कि ये वास्तव में भगवान की कृपा से ही मुझे सब मिल रहा है, तो भगवान ही वास्तव में सही मायने में इसके एंजॉयर हैं, भोक्ता हैं। जैसे जैसे आप किसी किसी की दुकान में आप नौकरी करते हैं
पानी ले आना।
तो तो नौकरी जिस दुकान में करते हैं उसका मालिक वास्तव में उस दुकान का जो प्रॉफिट है, उस दुकान का जो फैसिलिटीज हैं, वास्तव में उसका एंजॉयर वो है। यदि आप अगर आप अपनी अज्ञानतावश या अपनी मूर्खतावश यदि हम सोचेंगे कि मैं इस दुकान का मालिक हो गया हूं, तो हम एंजॉय नहीं कर सकते ना। मालिक जो है वो तुरंत समझ जाएगा कि ये तो मालिक बनने का प्रयास कर रहा है, वो निकाल देगा आपको दुकान से बाहर।
आपका कष्ट होगा, आपको तकलीफ़ होगी। तो वास्तव में इस दुनिया के, इस भौतिक जगत के सही मायने में भोक्ता कौन है? भगवान है। जब व्यक्ति ये भूल जाता है और उनसे अलग होके एंजॉय तो हम भी कर सकते हैं, लेकिन उनसे अलग होके नहीं कर सकते हैं। इसी तरह से जैसे दुकान पे कोई कर्मचारी है, वो वो भी एंजॉय कर सकता है, लेकिन दुकान के मालिक के साथ साथ दुकान का मालिक अगर मान लीजिए उसे दस लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ है तो दस लाख रुपए के प्रॉफिट में उसे बीस हज़ार रुपए या पचास हज़ार रुपए बोनस वो अपने कर्मचारी को भी देगा। ठीक है, तुम भी एंजॉय करो, लेकिन वास्तव में भोक्ता कौन है? वास्तव में भोक्ता भगवान है। तो हमें ये समझना चाहिए कि भगवान की प्रकृति में हमारा एक स्थान है, एक सीमा है जहाँ तक हम अपना उसका आ, उसका लाभ ले सकते हैं, लेकिन उसके अलावा उसके बाहर जाकर यदि हम उसको एंजॉय करने का प्रयास करेंगे तो हमारे दुख का कारण बनेगी। चलिए इक्कीसवां, देहांतर का कारण। जीव एक शरीर से दूसरे शरीर में देहांतर किस कारण से करता है? क्योंकि वह एक शरीर से ऊब जाता है, दूसरे शरीर में उसे अधिक आनंद दिखाई देता है, प्रकृति के विभिन्न गुणों की संगति के कारण, और दूसरे शरीर में वह भगवान की सेवा और अच्छी तरह से कर सकता है। सही उत्तर बताएँगे?
सी
कौन बताएँगे?
सी
चलिए इसका हम राधा जी को देते हैं।
सी
राधा जी बताइए।
जी डी आंसर है दूसरे शरीर को भगवान की सेवा और अच्छी तरह कर सकता है।
हाँ यहाँ फंस गई राधा जी। चलिए और कोई आ, आ, है?
C answer C.
सी
कौन कौन बोल रहा है? सी कौन बोल रहा है?
Ajita Mani Ajita.
Ajita जी बोल रही है। अच्छा सी बता रही हैं आप प्रकृति के विभिन्न गुणों के संगति के कारण। अच्छा समझाइए थोड़ा सा थोड़ा समझा सकती हैं?
हाँ हाँ।
सी
थोड़ा कठिन प्रश्न कठिन कठिन प्रश्न है ये। हाँ जी।
नहीं नहीं ये सी सी आंसर राइट है।
अच्छा माता जी अच्छा।
हाँ वो थोड़ा उसमें दिक्कत हो गया था। हम लोग जैसे सत्व
कोई बात
सी
गुण और तमोगुण में रहते हैं तो मृत्यु के समय हमारी जिस गुण में भाव होता है और जैसा हमारा स्वभाव होता है उसी प्रकार हमें दूसरा शरीर मिलता है।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
अगर उस पूरा जीवन वो गुण
हाँ।
या
में ऐसे जीवन व्यतीत किया है तो उसी मुताबिक जैसे मांसाहारी है तो उसको पशु का
सी है इसका।
हाँ बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक।
पशु का शरीर मिलेगा, सत्वगुणी है तो कोई भक्त के यहाँ वो जन्म लेगा।
बहुत सुंदर माता जी बिल्कुल मैं मुझे पता लग गया कि आपको आंसर पता है। पिछली बार जो आपने डी बोला वो गलती से निकल गया।
हाँ।
तो आपने जिस जितनी धारा प्रवाह आपने ये सब समझाया उससे बिल्कुल ज्ञात हो गया कि आपको समझ में आ गया ये।
हाँ। हाँ जी।
तो देखिए मैं जब इसका प्रश्न का आज उत्तर सोच रहा था तो मेरे दिमाग में एक एनालॉजी आई वो एनालॉजी मुझे बड़ी सटीक लगी है समझाने के लिए। जैसे आप YouTube पे वीडियो देखते हैं तो एक प्रकार का यदि आप वीडियो चूज़ करें तो आपको YouTube पे उसी प्रकार के चॉइसेस मिलने लगते हैं। आपने ध्यान किया कभी ये?
हम्म।
आपने ये चीज़ नोट करी?
Yes yes.
Yes हाँ यस।
yes
है ना? मान लीजिए आप, मान लीजिए आप फिल्मी गानों का कोई एक वीडियो सेलेक्ट करते हैं तो YouTube जो है वो पकड़ लेता है कि ये तो फिल्मी गाने देखने के शौकीन हैं। तो फिर जब आप अगली बार YouTube पे देखेंगे तो आपको वो फिल्मी गानों की और चॉइसेस देगा। ऐसा होता है ना? तो फिर आपको जब जब और चॉइसेस देगा तो फिर आप वो चूज़ करने लगते हैं, फिर और चॉइसेस आने लगती हैं।
जी।
तो इसी तरीके से हमारे जीवन में भी हमारे सामने चॉइसेस रहती हैं, विकल्प रहते हैं। सतोगुण को चुने, रजोगुण को चुने या तमोगुण को चुने। तो जब हम एक बार मान लीजिए तमोगुण को चुनने लगते हैं तो उसका स्वाद थोड़ा सा लग जाता है। फिर जब कोई विकल्प हमारे सामने आता है जो तमोगुणी होता है, हम दोबारा उसे चुनते हैं तो
The question क्या है? जीवन एक शरीर से दूसरे शरीर में देहांत का मरने के किस कारण से करते हैं?
Let me let me see.
हाँ तो क्या होता है कि जब एक शरीर से मतलब जब मान लीजिए तमोगुण का चुनाव किया तो तमोगुण का प्रभाव हमारे हमारे भीतर जो है वो बढ़ने लगता है।
यार गिर जाएगी ना। नहीं गिरेगी कैसे गिरेगी? गिरेगी तो बता दे यार। गिर जाएगी तो ये आसन नहीं तो खराब हो जाए।
तमो तमोगुण का प्रभाव हमारे भीतर बढ़ने लगता है। तो इस तरीके से हमारे अंदर जो चेतना होती है, जो हमारा जो मन होता है, वो तमोगुणी होने लगता है। और मृत्यु के समय क्या है? मृत्यु के समय प्रकृति देखती है कि भैया ये तो कौन सा, किस तरह का मन लेकर आया है। अच्छा इसके मन में तमोगुण ज़्यादा है, चलो भाई इसे कोई ऐसा शरीर दे दो जिसमें तमोगुण जो है वो ज़्यादा मतलब होना चाहिए, ऐसा शरीर दे दो उसको। तो ये इस तरह से प्रकृति जो है वो काम करती है। तो प्रकृति के विभिन्न गुणों की संगति के कारण है, हमको अगला शरीर मिलता है। तो अध्याय दो में हमने ये पता किया कि हमें मृत्यु के बाद दूसरा शरीर लेना पड़ता है, लेकिन वो शरीर किस आधार पे हमें मिलता है, किस प्रकार का मिलता है, उसका जो उल्लेख है वो तेरहवें अध्याय के बाईसवें श्लोक में बताया गया है कि कैसे हमें वो शरीर प्राप्त होता है प्रकृति के विभिन्न गुणों की संगति के कारण। तो राधा जी ने बहुत अच्छा उत्तर दिया, बहुत अच्छा तरीके से समझाया। बहुत बहुत धन्यवाद। श्लोक तेरह छब्बीस में श्रुति परायणा शब्द का अर्थ समझाएँ। भगवान की शरण लेने वाले, वेदों की शरण लेने वाले, भगवान के भक्तों की शरण लेने वाले, श्रवण विधि के प्रति रुचि रखने वाले। चलिए, कौन बताना चाहेंगे, कौन उत्तर देना चाहेंगे?
प्रभु जी डी।
D D.
अच्छा मंजू माता जी ने बताया डी श्रवण विधि के प्रति रुचि रखने वाले। अच्छा ये श्लोक का थोड़ा सा बैकग्राउंड समझा सकती है माता जी ये इसमें ये किस संदर्भ में आया था और कैसे भगवान ने ये सब बताया है? इसमें आपको 25वां श्लोक का थोड़ा सहायता लेना पड़ेगा। हम्म।
नहीं प्रभु जी।
अच्छा चलिए मैं बताता हूँ। देखिए भगवान जो है वो 25वें और 26वें श्लोक में आ, उस प्रकार की विधियाँ बताते हैं जिनसे हम आत्मा परमात्मा और शरीर का ज्ञान जो है वो ले सकते हैं। उसमें भगवान जो है वो अलग अलग विधियाँ बताते हैं। पच्चीसवें श्लोक में बताते हैं ध्यान योग ज्ञान योग और कर्म योग के बारे में। लेकिन लेकिन छब्बीसवें श्लोक में छब्बीसवें श्लोक में वो बताते हैं एक और विधि जिसको बोल रहे हैं श्रुति परायणा।
हाँ?
श्रुति
श्रुति परायणा शब्द का मतलब होता है जो भगवान के बारे में सुनने के लिए रुचि रखते हैं, भगवान की कथाएँ सुनना। तो एक तीन विधियाँ तो उन्होंने बताई ध्यान योग। ध्यान योग में मन पर नियंत्रण करना पड़ता है। जैसे हमारे बीच में रविंद्र सिंह चौहान प्रभु जी हैं, वो योग अभ्यास इत्यादि जैसी विधियों के बारे में जनता को सिखाते हैं। भारतीय योग संस्थान के एक उच्च पद पर स्थित हैं, स्वयं भी रोज़ाना योग अभ्यास करते हैं, प्राणायाम करते हैं और अन्य लोगों को भी सिखाते हैं। तो योगाभ्यास और प्राणायाम जैसी जो विधियाँ हैं, उनका जो मूल जो उनका जो लक्ष्य है, उनका लक्ष्य है मन पर नियंत्रण कैसे करें। ये ध्यान योग में मुख्य एक एक तरीके से विधि है। फिर होती है ज्ञान योग। ज्ञान योग में विधि क्या है? ज्ञान योग में विधि है उपनिषदों को पढ़ना। उपनिषदों में जो अलग अलग प्रकार के जो बातें बताई गई हैं, उनको, उन पर मनन करना है। निर्विकार भगवान की जो एक व्याख्या उपनिषदों में दी गई है, उनको समझने का प्रयास करना, इंद्रियों से परे जो अनुभूतियाँ हैं उनको जानना। तो ये जो ज्ञान योगी होते हैं, ये चिंतन, मनन, उपनिषदों का अध्ययन, इनमें सारा दिन लगे रहते हैं, इसमें वो अपना जीवन बिताते हैं। तो एक ये विधि है जिसमें आप आगे भगवान की ओर बढ़ सकते हैं। तो तीसरी विधि क्या है? कर्मयोग। कर्मयोग की विधि में क्या होता है कि आप सामान्य जो सामाजिक जीवन में है उसमें आप अपना जीवन बिताते हैं। मान लीजिए आप कोई सैनिक हैं या आप कोई व्यापारी हैं, तो आप ईमानदारी से व्यापार करें, अपना कर्तव्य एक व्यापारी के रूप में जो आपका कर्तव्य है उसको पूरा निभाएँ, भगवान का सरकार का जो टैक्स है वो दें, अपने जो साथी जो व्यापारी हैं, अपने जो कस्टमर हैं उनसे बड़ा अच्छा डीलिंग आपका रहे, ईमानदार डीलिंग रहे। तो ये कर्मयोग हो गया जिसमें कर्तव्य अपना पूरा करें और निष्काम भाव से करें, कोई लालच से ना करें, किसी स्वार्थ से ना करें, तो ये कर्म योग हो गया।
लेकिन एक चौथा योग क्या है, वो यहाँ पर भगवान 26वें श्लोक में बता रहे हैं, श्रुति परायणा। भगवान यह कह रहे हैं कि जो लोग इतनी सारी विधि विधानों को पालन करने में बहुत ज़्यादा सक्षम नहीं है, सिंपल हैं, साधारण हैं, बहुत ज़्यादा आगे भौतिकता में, ज्ञान में बढ़े हुए नहीं है, वो क्या कर सकते हैं, वो केवल भगवान की कथाएँ सुनकर भगवान तक पहुँच सकते हैं। जो आध्यात्मिक ज्ञान से अवगत नहीं होते हैं, लेकिन प्रामाणिक पुरुषों से सुनकर, श्रवण करके वो भगवान को समझ लेते हैं, भगवान तक पहुँच जाते हैं। तो इनको बोला गया है श्रुति परायणा। तो प्रभुपाद जी अपने तात्पर्य में देखिए क्या लिखते हैं, यह श्लोक आधुनिक समाज पर विशेष रूप से लागू होता है, क्योंकि आधुनिक समाज में आध्यात्मिक विषयों की शिक्षा नहीं दी जाती है। तो हम केवल भगवान की कथाएँ सुनकर ही अपना जीवन जो है वो सफल बना सकते हैं। इसलिए ये श्लोक महत्वपूर्ण है, छब्बीसवां श्लोक। श्रुति परायणा, श्रवण की विधि के प्रति रुचि रखना है। भगवान की कथाएँ जहाँ भी हो रही हो वहाँ आप जाकर बैठे हैं, सुने हैं, संग करें भक्तों का, इसको श्रुति परायणा कहा गया है। और ये सक्षम है ज्ञान योग की तरह, ध्यान योग की तरह, कर्म योग की तरह, ये पावरफुल है, सक्षम है आपको एक प्रकार से भगवान तक ले जाने के लिए। इसलिए यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण यहाँ पर उसका उल्लेख कर रहे हैं। श्रवण विधि के प्रति रुचि रखने वाले, डी इसका सही उत्तर है। तेईसवां प्रश्न, भौतिक जगत किनके संयोग से बना है? देखिए अब ये हमने जब वो पढ़ा था ना, चौबीस तत्व और छह विकार, है ना। अब देखिए भौतिक जगत में जो भी अस्तित्व में है वह डैश और डैश का संयोग मात्र है। चर और अचर, इंद्रियों, इंद्रिय विषयों, भौतिक प्रकृति तथा जीव, परमात्मा तथा आत्मा। ये सही उत्तर क्या है? चंद्रिका माता जी, रसेश प्रभु बताइए।
प्रभु जी ए।
ए आएगा, ए।
ए, ए कौन बता रहा है? मंजू माता जी?
जी।
मैं अजीता।
अजीता माता जी और मंजू माता जी का ए है। अच्छा अच्छा, चलिए, और कोई, और कोई उत्तर?
Sir C
सी है प्रभु सी।
सी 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 है जी भौतिक प्रकृति जीव।
C
हाँ सी है, सी है, सी है।
C C sir.
सी।
तो क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ का संयोग, भौतिक जगत में आप जो भी देखते हैं, जो भी चीज अस्तित्व में है, वह भौतिक <clears throat> एक तरीके से क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ का संयोग मात्र है। तो कोई भी वस्तु आप देख रहे हैं वो आत्मा और मतलब जो ये जड़ प्रकृति है, आत्मा परमात्मा और जड़ प्रकृति के संयोजन से ही सब कुछ चल रहा है।
हाँ जी।
अगर ये मिलन ना हो तो सब कुछ एक तरीके से बिखर जाए, सब कुछ समाप्त हो जाए। <clears throat> देखिए, इनके साथ ऐसी अनेक वस्तुएँ हैं जो गतिशील हैं और ये सब भौतिक प्रकृति तथा परा प्रकृति अर्थात जीव के संयोग मात्र हैं। परा प्रकृति जीव के स्पर्श के बिना कुछ भी उत्पन्न नहीं हो सकता है। भौतिक प्रकृति तथा आध्यात्मिक प्रकृति का संबंध निरंतर चल रहा है और यह संयोग परमेश्वर द्वारा संपन्न कराया जाता है। अब जैसे आप, जैसे पृथ्वी लोक है, पृथ्वी लोक घूम रहा है अपनी धुरी पे, पृथ्वी घूम रही है अपनी धुरी पे, चक्कर काट रही है सूर्य के चारों तरफ़, कौन धक्का लगा रहा है? ऊर्जा कहाँ से आ रही है? क्योंकि एक परा प्रकृति मतलब भगवान की शक्ति जो है उसके अंदर उपस्थित है, परमात्मा उसके अंदर उपस्थित है, उन्हीं की शक्ति से ये ब्रह्मांड जो है चल रहा है। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं कि जीव जब भौतिक जगत में जो भी अस्तित्व में है वो भौतिक प्रकृति और जीव, भौतिक प्रकृति तो जड़ है और जीव जो है वो चेतन है। तो जब तक जड़ का और चेतन का मिलन नहीं होता है, ये भौतिक प्रकृति भौतिक जगत में कुछ भी अस्तित्व में नहीं आ सकता है। तो इसका सही उत्तर है सी, भौतिक प्रकृति तथा जीव। <clears throat> वास्तव में देखने वाला, हम्म, अब ये ज्ञान चक्षु वाला सेक्शन आ गया है। श्लोक तेरह अट्ठाईस के अनुसार वास्तव में कौन देखता है? जो सभी में परमात्मा को देखता है, जो समझता है कि ना तो आत्मा और ना ही परमात्मा कभी नष्ट होता है, जो समझते हैं कि शरीर के विनष्ट होने पर सब कुछ विनष्ट हो जाता है, और विकल्प ए और बी, पहले दो विकल्प, कौन सा सही है? <clears throat> कौन बताएँगे?
बी है जी, बी वैसे समझ आ रहा है, बी।
बी समझ में आ रहा है। अच्छा चलिए, और कोई उत्तर?
डी डी प्रभु जी।
हाँ, राकेश जी ने सही बताया। राकेश जी डी उत्तर है। देखिए आप माता जी इसका श्लोक पढ़ेंगी, अट्ठाईसवां श्लोक, उसमें आपको पता लगेगा।
अच्छा जी।
देखिए, जो परमात्मा को समस्त शरीरों में आत्मा के साथ देखता है, जो सभी में परमात्मा को देखता है वो ए हो गया। और फिर जो यह समझता है कि नश्वर शरीर के भीतर ना तो आत्मा ना ही परमात्मा कभी विनष्ट होता है, ये हो गया बी।
हाँ जी। हाँ।
जो समझता है कि ना तो आत्मा ना ही परमात्मा कभी नष्ट होता है, तो ए और बी ये वास्तव में सही उत्तर है। जो यहाँ भगवान कहते हैं कि ये यही वास्तव में देखता है। यह पश्यति स पश्यति, यह पश्यति स पश्यति। तो ये ज्ञान चक्षु जो होते हैं ना, हाँ जी, ज्ञान चक्षु जिस व्यक्ति के पास होते हैं वो दोनों चीजें देखता है कि इस व्यक्ति के साथ जो मेरे सामने खड़ा है उसके अंदर एक आत्मा का निवास है और साथ ही साथ उस आत्मा के साथ साथ एक परमात्मा का निवास भी है।
ए और बी।
तो ऐसा देखने वाला वास्तव में सही मायने में देखता है, सही मायने में वो दुनिया को समझता है। <clears throat> ये अर्थ है इसका। सही उत्तर है विकल्प ए और बी।
आत्मा शरीर से लिप्त, क्या आत्मा कभी शरीर से लिप्त होती है? हाँ, नहीं।
नहीं।
नहीं, बहुत सही, बहुत अच्छा उत्तर दिया आपने।
नहीं नहीं। नहीं।
आत्मा शरीर से लिप्त नहीं होती। देखिए, आत्मा आत्मा शरीर के अंदर रहती है, आत्मा शरीर के अंदर रहता है, लेकिन शरीर में घुलता मिलता नहीं है, शरीर से अलग बना रहता है।
आपका नहीं लिप्त होती है। यस यस हाँ।
जैसे आप मान लीजिए किसी पानी के गिलास में एक तेल की बूंद डाल दें, तो तेल की बूंद जो है वो पानी में मिक्स नहीं होती है, तेल की बूंद पानी से अलग बनी रहती है। इसी तरीके से आत्मा जो है वो शरीर में रहता तो है, लेकिन शरीर में लिप्त नहीं होता है, शरीर से लिप्त नहीं होता है।
हाँ जी।
सही उत्तर है इसका नहीं, आत्मा शरीर से लिप्त नहीं होता है।
हाँ जी।
नहीं होता है।
आत्मा देखिए कितने शरीर ग्रहण करता है और शरीर छोड़ के चला जाता है, शरीर तो वहीं पड़ा रह जाता है, शरीर का कोई भाग थोड़ी लेके जाता है अपने साथ। छब्बीसवां अंतिम प्रश्न, आत्मा के विज्ञान को सूर्य के उदाहरण द्वारा समझाएँ। ये कौन समझाएँगे? चौंतीसवां श्लोक, तेरहवां अध्याय। मंजू माता जी आप प्रयास करेंगी,
हाँ जी जी प्रभु जी। प्रभु जी, जिस प्रकार सूर्य एक ही स्थान पर रहकर पूरे ब्रह्मांड को प्रकाश देता है, उसी प्रकार आत्मा इस जीव शरीर में रहने के से पूरे शरीर को चेत चेतनता प्रदान करती है।
बताइए। हम्म हम्म बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। तो देखिए, यदि किसी को बताना हो आत्मा अस्तित्व में है कि नहीं है, बोले शरीर अगर चेतन है, शरीर में कुछ हिल-डुल रहा है, सांस चल रही है, इसका मतलब शरीर के अंदर आत्मा उपस्थित है। वैसे ही जैसे आप खिड़की के बाहर यदि आप देखें और खिड़की के बाहर देख के आपको पता लगे कि कुछ रोशनी हो रही है, कुछ प्रकाश है, तो आपको अलग से बाहर जाकर सूर्य देखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि अगर बाहर कहीं प्रकाश उपस्थित है तो इसका मतलब सूर्य विद्यमान है आकाश में, सूर्य निकला हुआ है, तो बादलों से ढका नहीं है, प्रकाश दिखाई दे रहा है तो इसका मतलब सूर्य है। इसी तरह से यदि किसी शरीर में चेतना है तो इसका मतलब ये निश्चित है कि उस शरीर के अंदर आत्मा है। तो ये आत्मा के विज्ञान को ऐसे आप समझा सकते हैं किसी को, भाई आत्मा किसी ने देखी है, बोले अगर चेतना है कहीं तो इसका मतलब आत्मा उपस्थित है, इस तरह से आप समझा सकते हैं। उत्तर, जिस प्रकार धूप अथवा प्रकाश का उपस्थित होना सूर्य की उपस्थिति का प्रमाण है, इसी प्रकार शरीर में चेतना का होना आत्मा की उपस्थिति का प्रमाण है।
बाईसवां श्लोक, तेरहवां अध्याय, श्लोक स्मरण। तो चलिए, आप में से कौन भक्तगण जो हैं वो श्लोक स्मरण करके आए हैं और यहाँ पर उच्चारण करने की आप यहाँ पर मतलब साहस कर सकते हैं कक्षा के सामने।
मैं करूँ मैं करती
अवश्य माता जी देख के कर रही हैं कि बिना देखे?
थोड़ा देख के करेंगे।
<laughs> अच्छा चलिए बताइए बताइए।
उपद्रष्टानुमन्ता च भर्ता।
बाईसवां बाईसवां माता जी बाईसवां।
बाईसवा श्लोक ना?
बाईसवां, तेरहवें अध्याय का बाईसवां, आप तो कोई और, आप तेईसवां पढ़ रही हैं।
हाँ तो मेरी बुक में वो आगे पाछे वो।
अच्छा अच्छा वो इक्कीसवां करिए फिर आप, इक्कीसवां करिए। आप गीता प्रेस की ले रखी है क्या आपने गीता?
हाँ।
हाँ इसलिए इक्कीसवां हो गया उसमें। ठीक है, इक्कीसवां।
अच्छा।
हाँ जी, बताइए।
पुरुष पुरुषः प्रकृतिस्थो हि भुक्ते प्रकृतिजान् गुणान्।
हाँ।
कारणं गुणसङ्गोऽस्य सद्य सद्यो निजन्मसु।
अरे वाह, इतना सुंदर उच्चारण, बड़ा म्यूजिकल है, बड़ा संगीत में है, बड़ा सुंदर लगा। धन्यवाद।
जी प्रभु जी thank you.
चलिए, अब वो भक्तगण थोड़ा सामने आए जो बिना देखे स्मरण करके, बिना जिन्होंने स्मरण किया और वो उच्चारण कर सकते हैं। चलिए, राकेश गर्ग जी ने साहस दिखाया है, देखते हैं।
पुरुषः प्रकृतिस्थो हि भुङ्क्ते प्रकृति जान गुणान कारणं संसंगोस्य
हम्म, हम्म।
सदसद्यो निजन्मसु।
बहुत सुंदर। प्रभु जी 95 मार्क्स मिल गए आपको सौ में से।
भूल गया प्रभु जी।
<laughs> आपने बड़ा अच्छा प्रयास किया। कारणम संग संगस्य आपने बोला, लेकिन कारणम गुण संगस्य।
अच्छा कारण गुण संगस।
हाँ कारणम गुण गुण का संग करेंगे ना, संग का संग थोड़ी करेंगे।
जी जी
Born of the
गुण,
जी जी कारण
prakriti
कारणम गुण
गुण संग।
attachment to the qualities of the
संगस्य सद असद योनि जन्मसु।
जी जी।
बहुत अच्छे, बहुत अच्छा प्रयास है, बहुत सुंदर। तो इस तरह से देखिए कि श्लोकों को जैसे आप स्मरण करेंगे तो
वासना अटैच हो जाती तुम्हारे when you are born.
आप उसकी गहराई में उतर सकते हैं। और दूसरा <clears throat> आ, आ, मैं क्या बात कर रहा था? हम्म ये जो बाईसवां श्लोक है ये वास्तव में बड़ा महत्वपूर्ण श्लोक है। मैंने आपको कक्षा के दौरान भी बताया था कि ये बीज वाक्य है। इसी श्लोक से चौदहवें अध्याय की आगे विषय तय होता है, पंद्रहवें अध्याय का विषय तय होता है, सोलहवें और सत्रहवें अध्याय का विषय तय होता है। तो एक तरीके से वैष्णव आचार्यों ने इस श्लोक को बीज वाक्य बताया गया है। जैसे यहाँ पर इसमें गुणों के बारे में बताया गया है। तो प्रकृति के तीन गुण हम चौदहवें अध्याय में पढ़ रहे हैं। और फिर <clears throat> पंद्रहवें अध्याय में एक पीपल के पेड़ के बारे में भगवान बताते हैं, जो एक प्रकार से प्रकृति का सूचक है। तो प्रकृति का विवरण यहाँ पर दिया गया है बाईसवें श्लोक में। फिर सद असद योनिसु, सद मतलब अच्छी योनि और असद मतलब बुरी योनि। तो ये जो है, उनके बारे में कहाँ बताया गया है? उनके बारे में बताया गया सोलहवें अध्याय में। सोलहवें अध्याय में बताया गया है दैवी प्रकृति और आसुरी प्रकृति, आसुरी स्वभाव। और फिर सत्रहवें अध्याय में दोनों के बीच में कौन से हैं? जो आसुरी हैं और जो दैवी हैं, उन दोनों के बीच में कौन से मतलब बीच की रेंज के भी बारे में कहाँ बताया गया है? वो बताया गया सत्रहवें अध्याय में। तो इसलिए ये श्लोक जो है वो बीज वाक्य है। इसको यदि आप स्मरण करें तो आपको भगवत गीता के चौदहवें, पंद्रहवें, सोलहवें और सत्रहवें अध्याय का जो मूल विषय है, उनके बारे में आपको पता लगता है। तो आज का हम कार्यक्रम में बस इतना ही। आशा है आप लोगों को इस प्रश्नोत्तरी से, इस चर्चा से आपके भगवत गीता के ज्ञान में थोड़ा सुधार हुआ होगा, थोड़ा गहराई आई होगी। और आपने बड़ा बढ़ चढ़कर, बड़ा रुचि से, बड़े उत्साह से इस कार्यक्रम में भाग लिया। बड़े अच्छे उत्तर आपने दिए और मैं आपकी प्रगति देखकर मुझे बड़ा संतोष हो रहा है और भक्तों को मैं कहना चाहूँगा कि आप भी अपने अपने स्तर पर इतनी अच्छी आपकी समझ हो गई है, आप भी अपने अपने स्तर पर छोटे छोटे कार्यक्रम अपने मोहल्ले में, अपने कॉलोनी में, अपने अपार्टमेंट में, अपने परिवार वालों के साथ आप आरंभ करें। <clears throat> हो सकता है कि एक बड़ी क्लास देने में आपको थोड़ा सा संकोच हो, लेकिन छोटा मोटा जो रीडिंग क्लास होती हैं पाँच सात लोगों के साथ पंद्रह मिनट, बीस मिनट बैठ के भगवत गीता पढ़ें, पढ़ाएँ। मान लीजिए उनमें बीच में उनका कोई प्रश्न हो तो आप इन प्रश्नोत्तरी के माध्यम से आपका ज्ञान इतना आगे बढ़ चुका है कि आप उन्हें कुछ प्रश्नों के उत्तर तो आप दे ही सकते हैं। इस तरह से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के पास, दूसरे व्यक्ति से तीसरे व्यक्ति के पास ये ज्ञान का भंडार जो है वो पहुंचेगा। बाकी सब लोगों का जीवन जो है वो एक तरीके से शुद्ध होगा, भगवान की ओर मुड़ेगा। तो इस तरह से मैं आग्रह करूँगा कि जो लोग भी इस प्रकार से कर सकते हैं, वो अवश्य एक छोटा मोटा प्रयास आरंभ करें अपने अपने स्तर पर। और इसी छोटी सी प्रार्थना के साथ, छोटी सी बात के साथ मैं अपना कार्यक्रम यहाँ समाप्त करता हूँ। अगली कक्षा में हम पुनः मिलेंगे और हम आरंभ करेंगे पंद्रहवां अध्याय। और चौदहवें अध्याय की Quiz प्रश्नोत्तरी बनाने के प्रति मैं अपना काम पे लगता हूँ और आपको मैं शीघ्र ही भेजूँगा। हम पंद्रहवें अध्याय से आरंभ करेंगे अगली कक्षा में। बहुत बहुत धन्यवाद।
प्रश्नोत्तरी में बहुत आनंद आया प्रभु जी।
बहुत बहुत अच्छा बहुत
अच्छा माता जी धन्यवाद।
और वो जानने में पड़ता है हमारा गलती किधर होता है वो भी हमको मालूम पड़ता है।
सुंदर बहुत।
चलिए बहुत बढ़िया बहुत अच्छे।
Where is we wrong where we रॉन्ग।
चलिए माता जी धन्यवाद। ओके जी।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा
हरे कृष्णा माता जी।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे दंडवत गुरु जी।
अरे करतार प्रभु जी धन्यवाद। हरे कृष्णा।
बहुत बहुत ही आनंद आया अति सुंदर। और सत्संगियों का बहुत अच्छा योगदान है।
हरे कृष्णा
जी।
वेरी वेरी
हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु।